हेलो बच्चों, वेलकम बैक। तो कोनिक सेक्शन के रिवीजन सीरीज़ में हमने कुछ सवाल पिछले वीडियोस में किए थे। आगे के सवाल हम लोग आज इस वीडियो में कंटिन्यू करते हैं, है ना। अगर आप एक क्विक रिवीजन चाहते हैं इन फॉर्म ऑफ क्वेश्चंस कि जो कॉन्सेप्ट हमने इसके रिवीजन लेक्चर सीरीज़ में देखा था उसको अप्लाई करके किस तरीके से सवाल कर, करने हैं, तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। तो आइए इसी सीरीज़ में हम सिंगल ऑप्शन करेक्ट कर रहे थे। लास्ट वीडियो में हमने कुछ 16 सवाल किए थे, उसको इस वीडियो में कंटिन्यू करते हैं। तो अगला सवाल ये है कि a circle has the same centre as an ellipse and passes through foci F1 and F2 of the ellipse such that two curves intersect in four points. तो जैसा कि मैंने बताया था कि ऐसे क्वेश्चंस कभी भी आए आपके पास तो सबसे पहले एक आप रफ डायग्राम इसका ज़रूर बना लीजिए। तो आइए हम अपना एक रफ डायग्राम बना लेते हैं। तो सपोज़ ये हमारे पास Ellipse है इस तरीके से, ठीक है, और एक सर्कल है जिसका सेंटर सेम है जो Ellipse का सेंटर है, है ना, और वो सर्कल इस Ellipse को चार पॉइंट्स पे कट करता है। तो सपोज ये कुछ हमारा इस तरीके से सर्कल हो गया, ठीक है। क्वेश्चन में ये भी दिया हुआ है कि circle passes through foci F1 and F2 of the ellipse, मतलब ये आपका फोकस है F1 और ये आपका फोकस है F2 of the ellipse, ठीक है। क्वेश्चन में ये भी दिया हुआ है कि let P be any one of their intersection points. तो सपोज ये पॉइंट हमारा P हो गया, ठीक है, और दिया हुआ है कि if the major axis of the ellipse is 17, तो यहाँ गिवन इंफॉर्मेशन है कि मेजर एक्सिस यानी 2a हमारे पास 17 है, ठीक है, and the area of triangle P F one F two is 30। तो ये वाला जो ट्रायंगल हम बनाएंगे, this triangle P F one F two, तो delta of P F one F two हमें दिया हुआ है इज इक्वल टू 30, ठीक है। हमें क्या निकालना है, तो हमें निकालना है डिस्टेंस बिटवीन द फोसाई, यानी टू ए ई की वैल्यू हमें निकालनी है। तो देखिए इस Ellipse को अगर हम स्टैंडर्ड फॉर्म में लें तो Ellipse का इक्वेशन बन जाएगा x square by a square plus y square by b square is equal to one, है ना। और सर्कल का इक्वेशन अगर हम देखें तो क्लियरली सेंटर तो हमारा ओरिजिन है और रेडियस हमारा ओरिजिन से फोकस के बीच का डिस्टेंस यानी ए ई है। तो सर्कल का इक्वेशन हो जाएगा x square plus y square is equal to a square e square.
अब यहाँ पे अगर हम ध्यान से देखें तो ये डेल्टा यानी area of P F one F two अगर हम निकालेंगे तो ये क्या हो जाएगा, एफ वन एफ टू का डिस्टेंस यानी टू ए ई और perpendicular half base into height वाला फॉर्मूला लगाते हैं तो यहाँ हाइट जो आएगा वो पॉइंट पी का वाई कोऑर्डिनेट होगा, यानी हमें यहाँ पे वाई की वैल्यू निकालनी है। तो इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व करके हम कोशिश करेंगे कि हमें क्या मिल जाए, वाई की वैल्यू मिल जाए। ठीक है, तो x की वैल्यू को हम सब्सटीट्यूट कर देते हैं। तो यहाँ से अगर हम देखें तो x स्क्वायर की वैल्यू आ जाएगी a square e square minus y square, और इस वैल्यू को हम इक्वेशन वन में सब्सटीट्यूट कर देंगे to find the value of y। ठीक है, तो आइए सब्सटीट्यूट करते हैं। तो यहाँ से हम देखें तो सब्सटीट्यूशन के बाद हमारा इक्वेशन जो बन जाएगा वो बनेगा a square e square minus y square upon a square and plus y square upon b square is equal to one. ठीक है, एक काम करते हैं, ए स्क्वायर से इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं दोनों तरफ, तो ये बन जाएगा हमारा a square e square minus y square plus y square times ये बन गया a square by b square, है ना, और यहाँ पे आ गया हमारे पास ए स्क्वायर। अब यहाँ से इसको हम इस तरफ ले जाएं, है ना, और यहाँ से वाई स्क्वायर कॉमन कर लें, तो वाई स्क्वायर कॉमन और यहाँ पे हमारे पास बन जाएगा a square upon b square minus one. ठीक है, और इधर आपका बन गया a square minus a square e square, और हम जानते हैं a square minus a square e square और कुछ नहीं बल्कि बी स्क्वायर होता है। तो यहाँ से अगर हम वाई स्क्वायर की वैल्यू देखें तो ये बन जाएगा b to the power four upon a square minus b square, और a square minus b square क्या हो जाता है, ए स्क्वायर ई स्क्वायर। तो यहाँ पे बन जाएगा ये b to the power four, ठीक है, b to the power four upon a square e square. तो ये वाई स्क्वायर की वैल्यू थी, तो वाई की वैल्यू यहाँ से निकल जाएगी, यानी वाई की वैल्यू आ गई b square upon a e. ठीक है, तो delta of P F one F two जो आया ये हो जाएगा हाफ बेस, बेस था हमारा टू ए ई, है ना, और इनटू हाइट, हाइट था हमारा वाई, तो यहाँ से आ गया b square upon a e, और ये वैल्यू हमें थर्टी दी हुई है। तो यहाँ से अगर हमने देखा तो ये बन गया हमारा, ये टू और टू कैंसिल आउट हो जाएगा, A E A E cancel out हो जाएगा, तो यहाँ से बी स्क्वायर की वैल्यू हमारे पास आ गई थर्टी। ठीक है, और हमारे पास टू ए दिया हुआ था, निकालना क्या था, टू ए ई। तो एक काम करते हैं, इसको फोर से मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो फोर बी स्क्वायर की वैल्यू हो गई वन ट्वेंटी, है ना।
तो अब हमारे पास टू ए ई, इसका एक बार स्क्वायर ले लेते हैं, तो ये बन जाएगा ए स्क्वायर ई स्क्वायर। हम जानते हैं A square E square is equal to A square minus B square होता है, तो four A A square E square हो जाएगा four A square minus four B square. Two A की वैल्यू सेवनटीन दी हुई है, तो ये बन गया सेवनटीन स्क्वायर, और फोर बी स्क्वायर की वैल्यू वन ट्वेंटी हमें पता थी, तो सिंप्लीफाई करेंगे तो ये बन जाएगा वन सिक्सटी नाइन, यानी यहाँ से क्लियरली टू ए ई की जो वैल्यू आ गई वो आ गई थर्टीन। ठीक है, यानी इस क्वेश्चन का जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, ऑप्शन सी। ठीक है, अगला सवाल चलते हैं। तो ये क्वेश्चन दिया हुआ है कि the line passes through extremity A of major axis and extremity B of minor axis of the ellipse this, ठीक है, and meets its auxiliary circle at point M. Then the area of triangle with vertices at A, M and origin O is. Again, इसको सॉल्व करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इसका एक डायग्राम बनाना पड़ेगा। तो आइए डायग्राम बनाते हैं। तो जैसे मान लीजिए ये हमारा Ellipse हो जाएगा इस तरीके से कुछ, ठीक है, ये हमारा Ellipse हो गया। हमें क्या दिया हुआ है, हमें इसका ऑक्सिलरी circle भी ड्रॉ करना है। तो एक काम करते हैं, ऑक्सिलरी circle भी बना लेते हैं। तो ऑक्सिलरी circle हमारा कुछ इस तरीके से बन जाएगा, ठीक है, ये ऑक्सिलरी circle हो गया। अब एक लाइन है जो extremity A of major axis से, तो मान लेते हैं ये हमारा ए हो गया, extremity B of minor axis तो ये बी हो गया, इन दोनों से पास करता है, ठीक है, और हमारे ऑक्सिलरी circle को कहां पे कट करता है, एम पे, ठीक है, तो ये हमारा एम हो गया। अब इस एम को अगर हम ओरिजिन से ज्वाइन कर दें, ठीक है, तो ये जो ओरिजिन है ए ओ बी, ये जो ट्रायंगल है A O B, A O M, ठीक है, इसका हमें एरिया निकालना है, ठीक है, इसका हमें एरिया निकालना है। तो सबसे पहले तो Ellipse का इक्वेशन हम लोग स्टैंडर्ड फॉर्म में लिख लेते हैं। तो ये हो जाएगा x square plus x square by nine plus y square is equal to one, ठीक है। और हमारे पास ऑक्सिलरी circle का इक्वेशन क्या हो जाएगा, तो ऑक्सिलरी circle का इक्वेशन सेंटर हो गया हमारा ओरिजिन और रेडियस हो गया हमारे मेजर एक्सिस के बराबर। तो मेजर एक्सिस यहाँ से कितना है, थ्री, तो circle का ऑक्सिलरी circle का इक्वेशन हो गया x square plus y square is equal to nine, ठीक है।
अब ए का कोऑर्डिनेट अगर हमें लिखना हो तो ये तो हो गया थ्री कॉमा जीरो। बी का कोऑर्डिनेट माइनर एक्सिस क्लियरली वन है तो बी का कोऑर्डिनेट हमारा हो जाएगा जीरो कॉमा वन, ठीक है। तो हम ए बी का इक्वेशन लिख सकते हैं। तो ए बी का इक्वेशन इंटरसेप्ट फॉर्म में आसानी से लिख सकते हैं क्योंकि एक्स इंटरसेप्ट थ्री है, वाई इंटरसेप्ट वन है। तो ए बी का जो इक्वेशन हो जाएगा वो हो जाएगा x upon three plus y upon one is equal to one, ठीक है। ये तो हमारे ए बी का इक्वेशन हो गया। हम चाहें तो इसको सिंप्लीफाई कर सकते हैं, सिंप्लीफाई कर लेते हैं। तो यहां से इक्वेशन बन जाएगा x plus three y is equal to three, ठीक है। अब देखिए ध्यान से, यहां पे जो हमें एरिया निकालना है, ठीक है, वो एरिया निकालने के लिए बेस तो हमें पता है, बेस ये हमारा थ्री यूनिट्स है। अगर ये हमारा हाइट निकल जाए तो हाफ बेस इंटू हाइट से निकाल सकते हैं। यानी m का अगर कोऑर्डिनेट हम x कॉमा वाई लेते हैं तो हाइट निकालने के लिए हमें इसका y कोऑर्डिनेट की जरूरत पड़ेगी। तो हमें क्या करना है, इस लाइन के इक्वेशन को और इस सर्कल के इक्वेशन को सॉल्व करके y की वैल्यू निकालने की कोशिश करनी है। तो एक काम करते हैं, यहाँ पे x की value in terms of y लिख लेते हैं। तो x is equal to three times of one minus y हो जाएगा, है ना। और इस x की वैल्यू को हम इस सर्कल में सब्सटीट्यूट कर देते हैं, ठीक है। तो इक्वेशन क्या बन गया हमारे पास, nine times of one minus y whole squared plus y square is equal to nine, ठीक है। सिंप्लीफाई कर लेते हैं तो ये बन जाएगा nine minus eighteen y plus nine y square plus y square is equal to nine. तो ये नाइन और ये नाइन तो हो गया कैंसिल, ठीक है। और यहां से हमारे पास इक्वेशन बना ten y square is equal to eighteen y, है ना। और यहां से y की वैल्यू क्लियरली y जीरो तो होगा नहीं, तो एक y कैंसिल आउट कर दो, तो y की वैल्यू हो जाएगी एटीन अपॉन टेन, जिसको हम लिख सकते हैं नाइन अपॉन फाइव, ठीक है। तो देयरफॉर जो एरिया होगा हमारा वो हो जाएगा हाफ बेस, बेस कितना था थ्री और हाइट कितना था y, that is nine by five. तो यहां से एरिया क्लियरली हमारे पास आ गया ट्वेंटी सेवन अपॉन टेन, ठीक है। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। यानी यहां से कौन सा ऑप्शन सही हो गया, ऑप्शन डी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, काफ़ी लेंदी सा सवाल दिख रहा है, लेकिन घबराइए मत, क्योंकि ये सवाल जितना ही लेंदी होता है उसका सॉल्व करने का तरीका उतना लेंदी नहीं होता है। देखिए हमारे पास क्या दिया हुआ है कि let a and b be non zero real numbers, ठीक है, then the equation this represents. अब ध्यान से देखिए, ये इक्वेशन हम लोग एक बार फिर से लिखते हैं जिस इक्वेशन के बारे में बात करनी है। तो इक्वेशन है हमारे पास a x square plus b y square and plus c times, अब ये वाला जो इक्वेशन अगर हम देखते हैं x square minus five x y plus six six y square, इसको हम फैक्टराइज कर सकते हैं, है ना। इसको फैक्टराइज कर सकते हैं x minus three y into x minus two y में, ठीक है। तो आपके पास ये इक्वेशन दिया हुआ है। क्लियरली ये वाला जीरो हुआ तो आपके पास एक लाइन आ जाएगा x is equal to three y, ये वाला जीरो हुआ तो आपके पास एक लाइन हो जाएगा x is equal to two y. यानी क्लियरली इस इक्वेशन में दो लाइंस तो आपको दिख रहे हैं, ठीक है, दो लाइंस दिख रहे हैं। अब बात आती है ऑप्शंस को देख के हम ये डिसाइड करेंगे कि हमारे पास कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो पहला ऑप्शन है four straight lines when c is equal to zero, ठीक है, four straight lines when c is equal to zero. तो यहां से अगर आप देखिएगा तो अगर c is equal to zero कर दें, चलिए ऑप्शन ए को हम कंपेयर कर रहे हैं अभी, c is equal to zero कर दें तो ये इक्वेशन आपके पास बन जाएगा a x square plus b y square times x minus three y और into x minus two y is equal to zero, है ना। अब ध्यान से देखिए ए और बी क्या दिया हुआ है, नॉन जीरो रियल नंबर्स, लेकिन ये नहीं दिया हुआ है कि a b are of same sign और a b are of opposite sign, ये हमें नहीं पता है, ठीक है। यहां पे ऑप्शन में दे दिया गया है कि a and b are of same sign. अगर ए और बी सेम साइन का हुआ तो ये एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर, तो ये हमेशा नॉन जीरो क्वांटिटी होगी। यानी अगर ए और बी सेम साइन का हो गया तो ये एक्सप्रेशन या तो ऑलवेज पॉजिटिव होगा अगर ए और बी दोनों पॉजिटिव हुए तो, और ये एक्सप्रेशन ऑलवेज नेगेटिव हुआ होगा अगर ए और बी नेगेटिव हुए तो। एक पॉसिबिलिटी और भी हो सकती है कि अगर एक्स और वाई दोनों जीरो जीरो हुए तो फिर ये क्वांटिटी जीरो हो जाएगी, ठीक है। यानी इन एनी केस इस क्वांटिटी को जीरो होने के लिए आपके पास इकलौता जो पॉसिबिलिटी है वो ये है कि x और y की वैल्यू क्या बन जाए, जीरो एंड जीरो बन जाए, यानी x भी जीरो हो और y भी जीरो हो। यानी इसके करस्पॉन्डिंग हमें मिलेगा एक पॉइंट, इसके करस्पॉन्डिंग एक पॉइंट मिलेगा और इन दोनों के करस्पॉन्डिंग एक एक स्ट्रेट लाइन।
तो क्लियरली ये जो इक्वेशन दिखाएगा c is equal to zero के करस्पॉन्डिंग, वो दिखाएगा a point and two straight lines. तो क्लियरली ए ऑप्शन तो आपका हो गया गलत, तो ये सही नहीं हो सकता। बी ऑप्शन के बारे में देखते हैं। बी ऑप्शन में दिया हुआ है two straight lines and a circle when a is equal to b and c is of sign opposite to that of a। ठीक है, अगर a is equal to b हो गया तो मान लेते हैं a is equal to, एक, एक, हाइपोथेटिकल पॉसिबिलिटी हम ले लेते हैं a is equal to b is equal to 1, ठीक है, और c is that of, uh, c का साइन है वो opposite to that of a है, तो मान लेते हैं c is equal to, इसका ऑपोजिट साइन है तो मान लेते हैं माइनस टू, ठीक है, एक पॉसिबिलिटी ले लेते हैं। तो यानी यहाँ से अगर हम देखते हैं तो ये वैल्यू आपकी जो बन जाएगी, आप 1 क्या यहाँ पे k ले लीजिए और c is equal to let us say minus p ले लीजिए, ठीक है। तो k कॉमन अगर आप लेते हैं तो ये इक्वेशन बन जाएगा x square plus y square and minus p upon k, है ना, और ये इक्वेशन आपके पास x माइनस थ्री वाई और x माइनस टू वाई रहेगा। तो क्लियरली ये दोनों तो स्ट्रेट लाइन तो दिखाई रहे थे। अब ये जो देखिएगा ये आपका हो जाएगा इक्वेशन ऑफ सर्कल, क्योंकि यहाँ पे हमने p को ग्रेटर देन जीरो लिया है, क्योंकि ये k ग्रेटर देन जीरो लिया है, ठीक है। तो ये आपका सर्कल रिप्रेजेंट करेगा, है ना, और ये दोनों स्ट्रेट लाइन रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक है, these two are straight lines. तो क्लियरली हमारे पास एक सर्कल मिल रहा है और दो स्ट्रेट लाइंस मिल रहे हैं, तो ये बी ऑप्शन तो हो गया हमारा करेक्ट। लेकिन हम एक बार ये भी कंपेयर करना चाहते हैं कि सी और डी, देखिए सिंगल ऑप्शन करेक्ट था तो आपका बी ऑप्शन तो करेक्ट आ गया, लेकिन जस्ट फॉर डिस्कशन हम ये भी देखना चाहेंगे कि सी और डी ऑप्शन गलत क्यों है और गलत है या नहीं है, ठीक है। तो सी ऑप्शन अगर हम देखते हैं, let's talk about the C option. C option में दिया हुआ है two straight lines and a hyperbola when A and B are of same sign. देखो ये यहीं पे खत्म हो गया सवाल। तो ए और बी अगर सेम साइन के हो गए तो इनके बीच में ये साइन प्लस ही रहेगा हमेशा। कैसे? अगर मान लीजिए दोनों पॉजिटिव हुए, लेट अस से दोनों की वैल्यू वन हो गई, तो ये equation x square plus y square और c is a sign opposite to that of a है, तो मान लेते हैं माइनस टू, तो ये कुछ इस फॉर्म में आएगा। ये तो सर्कल का इक्वेशन हो गया। और अगर दोनों नेगेटिव भी होते, let us say minus one minus one, तो minus x square minus y square और प्लस टू का फॉर्म होता, फिर से आप माइनस साइन कॉमन ले लीजिएगा तो अगेन ये सर्कल ही बनेगा। यानी कभी भी इस केस में इन दोनों के बीच में ये जो साइन होगा, आप कॉमन साइन बाहर निकाल लीजिए तो इन दोनों के साइन में हमेशा, इन दोनों के बीच में साइन जो आएगा वो हमेशा प्लस साइन ही आएगा। और हमें पता है कि hyperbola में एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर के टर्म्स के बीच में जो साइन आता है वो नेगेटिव साइन आता है, तो क्लियरली ये hyperbola तो नहीं हो सकता, ठीक है। तो हमारा इसके, इस रीजन के अकॉर्डिंगली सी ऑप्शन गलत हो गया। डी ऑप्शन के बारे में देखते हैं। डी ऑप्शन दिया circle and an ellipse when A and B are of same sign, तो ये तो ऐसे ही खत्म हो गया क्योंकि circle and an ellipse, ellipse तो बन ही नहीं रहा कभी। अगर मान लीजिए Ellipse बन भी गया तो circle नहीं बनेगा, अगर circle बन गया तो Ellipse नहीं बनेगा, क्योंकि दो स्ट्रेट लाइन तो हमें यहाँ साफ साफ दिख रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे तो स्ट्रेट लाइंस का जिक्र भी नहीं है, तो ये तो ऑप्शन ऐसे ही खत्म हो गया, ठीक है। यानी हमारे पास इकलौता ऑप्शन जो यहाँ पे सही होगा वो कौन सा होगा, ऑप्शन बी, ठीक है। अगले सवाल पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, the common tangent to circle this and parabola, ठीक है। इन circle और इस पैराबोला का जो कॉमन टेंजेंट है, touch the circle at point P Q, है ना, and the parabola at point R S, then the area of quadrilateral P Q R S is. तो यानी कहने का मतलब एक बार ड्रॉ कर लेते हैं इस पूरे सिनेरियो को, हम लोग एक बार ड्रॉ कर लेते हैं। तो let us से ये हमारा एक्सिस हो गया, ठीक है। एक पैराबोला है हमारा y square is equal to eight x, तो सपोज ये कुछ हमारा पैराबोला हुआ, ठीक है। और हमारे पास एक circle दिया हुआ है, circle is x square plus y square is equal to two, तो let us से ये हमारा कुछ circle है, ठीक है। अब हमें दिया हुआ है कि इन दोनों पैराबोला और circle पे जो कॉमन टेंजेंट्स हैं, तो ऑब्वियसली हमारे पास दो कॉमन टेंजेंट आएँगे, है ना। एक कॉमन टेंजेंट let us से कुछ इस तरीके का आएगा और दूसरा कॉमन टेंजेंट इस तरीके का आएगा, है ना। तो इस तरीके से हमारे दोनों कॉमन टेंजेंट हो गए। क्वेश्चन में ये दिया हुआ है कि ये जो कॉमन टेंजेंट है वो circle को P और Q पे टच करता है, तो ये मान लेते हैं P और ये मान लेते हैं Q, और पैराबोला को R और S पे टच करता है, तो let us say this point is R and this point is S, ठीक है। अब हमें दिया हुआ है कि निकालना क्या है, तो area of quadrilateral P Q R S, मतलब अगर हम इसको ज्वाइन कर दें, ठीक है, इस तरीके से इसको ज्वाइन कर दें इस तरीके से, तो ये जो क्वाड्रिलेटरल PQRS बन रहा है इसका एरिया हमें निकालना है, ठीक है। तो इसके लिए हमें सबसे पहले तो कॉमन टेंजेंट यानी ये QS और PR जो है इसका इक्वेशन निकालना पड़ेगा, है ना। तो कॉमन टेंजेंट निकालने का तरीका बड़ा सिंपल सा है, कैसे करेंगे?
पैराबोला हमें y square is equal to eight x दिया हुआ है, तो उस पर हम स्लोप फॉर्म में टेंजेंट का इक्वेशन लिख लेते हैं। तो स्लोप फॉर्म में टेंजेंट का इक्वेशन अगर आपको याद हो पैराबोला पे, तो वो हो जाता है y is equal to m x plus a by m, और a की वैल्यू यहाँ पे कितनी है टू, तो प्लस टू बाई एम। ठीक है क्या, ये हमारे पास टेंजेंट का इक्वेशन हो गया। अगर इसको प्रॉपरली हम लिखें तो ये बन जाएगा m x minus y plus two by m is equal to zero. अब ये circle पे भी टेंजेंट है, तो circle से टेंजेंसी का कंडीशन तो बड़ा सिंपल सा होता है कि distance from centre is equal to radius. Centre zero comma zero है और रेडियस रूट टू है, है ना। तो for tangency at circle, tangency at circle हमारे पास कंडीशन बड़ा सिंपल सा हो गया कि distance of this line from origin is equal to root two होना चाहिए। तो ओरिजिन से अगर हम डिस्टेंस निकालेंगे तो x is equal to zero, y is equal to zero डालिए तो टू बाई एम है ना, upon root over coefficient of x का whole square plus coefficient of y का होल स्क्वायर, और ये मॉड्यूलस साइन के साथ इसकी वैल्यू हमें दी हुई है रूट टू। ठीक है क्या। अब यहां से हम m की वैल्यू निकाल लेते हैं, तो इसको इस तरफ ले जाके स्क्वायर कर लीजिए, तो ये बन गया four upon m square is equal to twice of m square plus one. यहां से टू और टू कैंसिल कर लेते हैं, ठीक है। तो ये इक्वेशन बन जाएगा m to the power four plus m square minus two is equal to zero, जिसको हम फैक्टराइज कर सकते हैं, जिसको हम जस्ट अ मोमेंट फैक्टराइज कर सकते हैं m square plus two into m square minus one is equal to zero में, यानी क्लियरली हमारे पास दो m की वैल्यू आई वन और माइनस वन। तो वन के करस्पॉन्डिंग एक लाइन मिल जाएगा और माइनस वन के करस्पॉन्डिंग एक लाइन मिल जाएगा। ठीक है क्या। तो ये तो बड़ा सिंपल सा हो गया, यानी हमारे पास जो टेंजेंट के इक्वेशन आ गए, ठीक है, जो कॉमन टेंजेंट के इक्वेशन आ गए, यहीं लिख लेते हैं। T1 की वैल्यू हो गई, एक बार m is equal to one डाल दीजिए तो x minus y plus two is equal to zero, और एक t2 आ जाएगा हमारा m is equal to minus one डालने पे minus x minus y and minus two is equal to zero. आप माइनस माइनस सारे हटा दीजिए तो यानी x plus y plus two is equal to zero. तो ये दो टेंजेंट के इक्वेशन आ गए। ठीक है, अब हमें निकालना है इस क्वाड्रिलेटरल का एरिया। ठीक है, क्वाड्रिलेटरल का एरिया निकालना है तो एक तो तरीका है कि हम पहले ये पॉइंट्स निकाल लें, है ना। तो क्लियरली ये जो P और Q पॉइंट है, और इनफैक्ट क्वाड्रिलेटरल का एरिया निकालना है तो ये सिमेट्रिक दिख रहा है, तो अगर हम इसका एरिया निकाल लेते हैं, ध्यान से देखिए, इसको मैं इस तरीके से रिप्रेजेंट करता हूं, let us से सिमेट्रिक फिगर है, तो अगर हम ये वाला एरिया निकाल लें, है ना, ये वाला एरिया निकाल लें तो इसका ट्वाइस हमारा आंसर हो जाएगा, है ना। और ये हमें एक ट्रेपीजियम दिख रहा है क्लियरली, तो हमें क्या चाहिए, ये वाला लेंथ चाहिए और ये वाला लेंथ चाहिए, ठीक है, और इन दोनों के बीच का ये डिस्टेंस चाहिए। तो ये निकल गया हमारे पास, तो एरिया ऑफ क्वाड्रिलेटरल निकालना हमारे लिए बड़ा आसान हो जाएगा। तो अगर P का कोऑर्डिनेट हमने निकाल लिया तो इसका y कोऑर्डिनेट होगा वो ये वाला डिस्टेंस हो जाएगा, ठीक है क्या। और ये r के करस्पॉन्डिंग, r के करस्पॉन्डिंग देखिए टेंजेंट का स्लोप अगर हमें पता है, ठीक है, तो उसके करस्पॉन्डिंग पैरामेट्रिक कोऑर्डिनेट अगर आपको याद हो तो पैरामेट्रिक कोऑर्डिनेट हो जाता है a by m square comma two a by m. तो ये a by m square comma two a by m इसका कोऑर्डिनेट हो जाता है। तो इसका y कोऑर्डिनेट तो क्लियरली हमें पता है कि ये फोर बाई एम होगा, तो ये y कोऑर्डिनेट निकालने की तो जरूरत है ही नहीं। X कोऑर्डिनेट भी बड़ा क्लियर है क्योंकि इस पॉइंट का x कोऑर्डिनेट और इसका x कोऑर्डिनेट सेम होगा, that is two by m square. तो हम एक काम करते हैं ना, m is equal to one के करस्पॉन्डिंग, ये वाले लाइन के करस्पॉन्डिंग क्लियरली हम ये वैल्यूज तो निकाल ही सकते हैं। तो यानी यहां से इसका y कोऑर्डिनेट हो गया फोर, यानी ये वाला हाइट हमारा सॉर्टेड है, ओरिजिन से ये वाला डिस्टेंस हमारा सॉर्टेड है ये टू कॉमा जीरो, यानी अब सिर्फ हमें इस पॉइंट P का x और y कोऑर्डिनेट निकालना है। X कोऑर्डिनेट से हमें ये डिस्टेंस मिल जाएगा और y कोऑर्डिनेट से हमें ये डिस्टेंस मिल जाएगा। तो P के लिए हम क्या करेंगे, P is nothing but foot of perpendicular of origin on the straight line. ये कौन सा स्ट्रेट लाइन है, इसका स्लोप वन है, तो ये स्ट्रेट लाइन है हमारे पास x minus y plus two is equal to zero, है ना। तो फुट ऑफ परपेंडिकुलर वाला फॉर्मूला लगा लेते हैं हम, तो x minus zero upon one is equal to y minus zero upon minus one is equal to minus of, ये जीरो कॉमा जीरो इसमें पुट कर देते हैं तो two upon a square plus b square, तो वन प्लस वन आ गया, है ना। तो क्लियरली यहां से अगर हम देखें तो ये तो वैल्यू आपकी माइनस वन आ गई, है ना। तो x की वैल्यू आ गई माइनस वन और y की वैल्यू आ जाएगी वन।
ठीक है क्या? तो x is equal to minus one and y is equal to one आ गया। तो यानी अब देखेंगे हम कि ये डिस्टेंस जो हुआ हमारा, तो ये टू यूनिट्स था, ये वन यूनिट्स था। तो यहाँ पे ट्रेपीजियम के करस्पॉन्डिंग ये जो h की वैल्यू आ गई, ठीक है, h की वैल्यू आ गई थ्री, ठीक है, और ये आपके जो पैरेलल साइड्स, तो हमारा एरिया जो होगा डेल्टा, ध्यान से देखिए, वो ट्वाइस ऑफ ट्रेपीजियम का एरिया, तो half sum of parallel sides, तो इसका डिस्टेंस है फोर और इसका डिस्टेंस है वन, तो ये फोर प्लस वन हो गया, sum of parallel sides into height, height है हमारे पास थ्री, तो ये हमारा आंसर बन जाएगा। तो ये देखिए टू और टू कैंसिल, तो यहाँ से ये वैल्यू कितनी आ गई फिफ्टीन, और फिफ्टीन ही हमारा क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर। तो यानी यहाँ से क्लियरली हम देख रहे हैं कि कौन सा ऑप्शन सही हो गया, option D. That means D is the correct answer for this question. ठीक है, तो यहाँ तक तो हमने देखा कि सिंगल ऑप्शन करेक्ट क्वेश्चंस किस तरीके से हम सॉल्व कर रहे हैं। अब बात करेंगे हम multiple answer, uh, correct type questions. ठीक है, यहाँ पे क्या होगा कि मल्टीपल ऑप्शंस करेक्ट होंगे आपके। तो चलिए सबसे पहला सवाल करते हैं। सबसे पहला सवाल है consider a circle with its centre lying on the focus of parabola y square is equal to two p x. ठीक है, तो एक काम करते हैं, पहले पैराबोला बना ही लेते हैं। सो ये पैराबोला हो गया हमारा y square is equal to two p x. ठीक है, अब हमें दिया हुआ है कि such that it touches the directrix of a parabola. तो एक सर्कल हम बना रहे हैं, centre lying on the focus of the parabola. तो फोकस है क्लियरली यहाँ पे ए की वैल्यू कितनी है, पी बाई टू, तो इसका फोकस हो जाएगा p by two comma zero. ठीक है क्या, p by two comma zero. इसको सेंटर मान के हमने एक सर्कल ड्रॉ किया है, तो आइए ड्रॉ कर लेते हैं एक सर्कल। तो इसको सेंटर मान के हमने एक सर्कल कुछ इस तरीके से ड्रॉ कर लिया। ठीक है, और ये सर्कल की प्रॉपर्टी कुछ इस तरीके से दी हुई है कि ये हमारे पैराबोला के डायरेक्ट्रिक्स को टच करता है, पैराबोला के डायरेक्ट्रिक्स को टच करता है। ठीक है, इसको थोड़ा सा इधर कर लेते हैं तो ये डायरेक्ट्रिक्स टच होने लगेगा। एक मिनट, ठीक है, अब यहाँ पे हमें निकालना है कि then the point of intersection of the circle and the parabola, यानी ये पॉइंट्स हमें निकालने हैं। तो यहाँ पे ये जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन ये आ रहा है P और ये आ रहा है Q, इसके कोऑर्डिनेट्स हमें निकालने हैं। ठीक है, सिंपल है सवाल। तो क्लियरली इसका डायरेक्ट्रिक्स सबसे पहले क्या हो जाएगा, तो डायरेक्ट्रिक्स का इक्वेशन अगर आपको याद हो तो x is equal to minus a हो जाता है, यानी ये इक्वेशन हो जाएगा x is equal to minus p by two या x plus p by two is equal to zero, है ना।
क्लियरली ये हो गया आपका। तो अगर हम देखें तो circle का जो रेडियस होगा वो रेडियस कितना हो जाएगा, यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस p by two है और ये डिस्टेंस p है, तो circle का रेडियस तो कितना हो गया, इनफैक्ट, uh, p, ये भी p by two है, ये p by two, ये p by two, तो टोटल डिस्टेंस हमारा p हो गया। तो यानी circle का रेडियस कितना हो गया, p। तो हमारा circle का जो इक्वेशन बनेगा वो तो बड़ा सिंपल सा, x minus p by two whole square plus y square is equal to p square, है ना। और पैराबोला है हमारे पास ऑलरेडी दिया हुआ y square is equal to two p x, है ना। तो इसको बस सॉल्व करके x और y की वैल्यू निकाल लेनी है। तो एक काम करते हैं, y square की वैल्यू यहाँ पे सब्सटीट्यूट कर देते हैं। तो सॉल्विंग वन एंड टू हमारे पास इक्वेशन बन जाएगा, इसको एक्सपैंड कर लेते हैं। तो x square minus p x plus p square by four और वाई स्क्वायर के बदले में two p x plus two p x लिख लेते हैं और ये is equal to p square आ गया। अब यहाँ से माइनस पी एक्स और प्लस टू पी एक्स मिलके प्लस पी एक्स बन जाएगा, तो ये इक्वेशन बन गया x square plus p x and plus p square by four is equal to p square. ये वापस से परफेक्ट स्क्वायर बन गया किसका, x प्लस पी के होल स्क्वायर का, x plus p by two के होल स्क्वायर का is equal to p square. अब हम इसका स्क्वायर रूट लेंगे तो x plus p by two की वैल्यू या तो p आएगी या फिर माइनस पी आ जाएगी, यानी क्लियरली यहाँ से x की वैल्यू आ जाएगी आपकी या तो p by two या फिर minus three p by two. अब देखिए ये वैल्यू आने के बाद अब हमें हड़बड़ी में आंसर नहीं लिखना है, ठीक है। हड़बड़ी में आंसर इसलिए नहीं लिखना है क्योंकि हमने अपना डायग्राम ड्रॉ किया हुआ है और डायग्राम से हम क्लियरली देख रहे हैं कि जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन P और Q आ रहा है वो या तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में है या फिर फोर्थ क्वाड्रेंट में, और फर्स्ट क्वाड्रेंट और फोर्थ क्वाड्रेंट दोनों में ही x coordinate क्या होता है, पॉजिटिव। तो क्लियरली यहाँ से जो minus three p by two आया है इसकी पॉसिबिलिटी तो खत्म हो जाती है, ठीक है। इसकी पॉसिबिलिटी क्या हो जाती है, खत्म हो जाती है, ठीक है। यानी क्लियरली x की जो वैल्यू क्या आएगी वो p by two आएगी। और हम यहाँ से भी वेरीफाई कर सकते हैं कि अगर आपने x की value minus three p by two डाल दी तो यहाँ y square की वैल्यू हो जाएगी जो माइनस थ्री पी हो जाएगी, विच इज नॉट पॉसिबल, ठीक है। माइनस थ्री पी पॉसिबल नहीं है क्योंकि यहाँ पे p की वैल्यू क्या हुआ है, p की वैल्यू यहाँ पे पॉजिटिव दी हुई है, p is a positive value, ठीक है। तो यानी क्लियरली x की वैल्यू क्या हो जाएगी, p by two, तो उसके करस्पॉन्डिंग जो y square आएगा वो कितना हो जाएगा, टू पी एक्स, तो two into p by two, ठीक है। यानी यहाँ से आपके पास y square, uh, into p तो y स्क्वायर आ गया आपका p स्क्वायर, तो यानी y की वैल्यू यहाँ से आ जाएगी p और माइनस p, ठीक है। तो देयरफॉर जो पॉइंट्स आए वो आ गए आपके x coordinate p by two, y coordinate p, या फिर x coordinate p by two और y coordinate minus p, ठीक है। तो यानी यहाँ से क्लियरली अगर हम ऑप्शन कंपेयर करें तो हमें पहला ऑप्शन सही दिख रहा है, दूसरा ऑप्शन गलत हो जाएगा, तीसरा ऑप्शन भी गलत हो जाएगा, है ना। इनफैक्ट दूसरा ऑप्शन भी सही हो जाएगा, तीसरा ऑप्शन और चौथा ऑप्शन गलत हो जाएगा, क्योंकि x हमारा क्या होगा, हमेशा पॉजिटिव होगा, ठीक है। So A and B will be our correct answers. तो चलिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं। तो इस क्वेश्चन में हमें दिया हुआ है कि the equation of common tangents to the parabola y is equal to x square and y is equal to minus of x minus two whole square. तो सबसे पहली बात तो यहाँ पे ध्यान दीजिए कि ये जो पैराबोला दिया हुआ है ये y square is equal to four a x ना देके x square is equal to four a y का फॉर्म है, और यहाँ पे a की वैल्यू कितनी है वन बाई फोर, ठीक है क्या। तो x square is equal to four a y पे जो टेंजेंट का इक्वेशन लिखते हैं स्लोप फॉर्म में, वो हो जाता है y is equal to m x, है ना, माइनस ए एम स्क्वेयर, तो a की वैल्यू वन बाई फोर और m स्क्वेयर, ठीक है। ये ध्यान में रखिएगा। ध्यान में क्या रखना है आपको कि जब y square is equal to four a x होता है तो टेंजेंट का इक्वेशन हम लोग लिखते हैं y is equal to slope form में m x plus a by m, और अगर x square is equal to four a y होता है, है ना, तो यहाँ पे टेंजेंट का इक्वेशन हो जाता है y is equal to m x minus a m square, ठीक है। तो ये ध्यान में रखेंगे। फिर दूसरा पैराबोला हमें दिया हुआ है x माइनस टू का whole square is equal to minus, तो इसको मैं ऐसे लिखता हूँ four times of minus one by four y. तो इस पे जो टेंजेंट का इक्वेशन बन जाएगा ये हमारा बन जाएगा y is equal to m, अब x के बदले में क्या हो जाएगा x minus two and then minus a m square, तो a already minus one by four था तो ये plus one by four m square हो जाएगा। थोड़ा सिंप्लीफाई कर लिया हमने तो ये बन गया y is equal to m x minus two m plus one by four m square, ठीक है क्या। अब ध्यान से देखिए, अगर इन दोनों पैराबोला पे हमें कॉमन टेंजेंट निकालना है तो अगर ये दोनों किसी एक पर्टिकुलर m के लिए सेम इक्वेशन, सेम लाइन का इक्वेशन रिप्रेजेंट करें तो वो लाइन इस पैराबोला पे भी टेंजेंट होगा और इस पैराबोला पे भी टेंजेंट होगा। यानी करना कुछ नहीं है, हमें वैसे m की वैल्यू निकालनी है जिसके लिए ये दोनों लाइंस क्या हो जाएँ, सेम लाइन को रिप्रेजेंट करें। तो उसके लिए ध्यान से देखिए, यहाँ से यहाँ तक वाला पार्ट तो दोनों टेंजेंट में सेम है, तो अगर ये दोनों सेम लाइन को रिप्रेजेंट करने वाले हैं तो जो कांस्टेंट टर्म है वो भी दोनों में सेम हो जाना चाहिए। तो बस अब कुछ करना नहीं है, हमें इसके कांस्टेंट टर्म्स को इक्वेट कर देना है। तो यानी minus one by four m square is equal to हो जाएगा minus two m and plus one by four m square. ठीक है, सबको इस तरफ लेते आते हैं तो ये बन गया two m minus one by two m square is equal to zero. आप चाहें तो एम बाई टू कॉमन ले लीजिए, तो ये बन जाएगा four minus m is equal to zero, और यहाँ से m की दो वैल्यूज आपकी आ गई, एक तो ज़ीरो आ गई और दूसरा m की वैल्यू फोर आ गई। तो अगर m is equal to zero लेते हैं तो उसके करस्पॉन्डिंग हमें टेंजेंट क्या मिलेगा, तो m is equal to zero के करस्पॉन्डिंग जो टेंजेंट की वैल्यू आ जाएगी, टेंजेंट का इक्वेशन आ जाएगा, वो इस इक्वेशन में m की वैल्यू ज़ीरो डाल दीजिए तो आपके पास इक्वेशन बन गया y is equal to zero. और m is equal to four के करस्पॉन्डिंग इक्वेशन क्या आएगा, तो इसी इक्वेशन में m की वैल्यू फोर डाल दीजिए तो ये बन गया y is equal to four x और यहाँ माइनस फोर। ठीक है, आप चाहें तो फोर कॉमन ले लीजिए, तो four times of x minus one. अब देखते हैं हमारे पास कौन-कौन से ऑप्शन सही हुए। तो क्लियरली फर्स्ट ए ऑप्शन सही हो गया, बी ऑप्शन भी सही हो गया, सी ऑप्शन गलत है, है ना, और डी ऑप्शन भी गलत है। तो यानी यहाँ से जो करेक्ट ऑप्शंस हुए वो क्या-क्या हो गए, option A and option B. ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि let P x one comma y one and Q x two comma y two, ये दो पॉइंट्स हैं। कंडीशन यहाँ पे दिया हुआ है कि वाई वन भी लेस देन जीरो है और वाई टू भी लेस देन जीरो है, यानी दोनों के वाई कोऑर्डिनेट्स क्या हैं, नेगेटिव। ठीक है, be the end points of latus rectum of the ellipse. ठीक है, तो एक काम करते हैं, Ellipse बना ही लेते हैं। तो Ellipse जो हमें पहले स्टैंडर्ड फॉर्म में अगर हम लिखें इसको, तो ये लिखा हुआ है x square by four plus y square is equal to one. ठीक है, अब इस Ellipse को अगर हम ड्रॉ करते हैं तो ये Ellipse कुछ ऐसा दिखेगा। ठीक है, ये Ellipse कुछ ऐसा दिखेगा, है ना। और हमें दिया हुआ है कि P और Q end points of latus rectum है और y coordinates दोनों के नेगेटिव हैं। तो क्लियरली यहाँ पे जो ये जो लेटस रेक्टम आएगा उसका एक एंड पॉइंट ये P रिप्रेजेंट करेगा और दूसरा एंड पॉइंट ये Q रिप्रेजेंट करेगा। तो this is P and this is Q। अब P और Q के कोऑर्डिनेट्स हम निकाल सकते हैं कि नहीं? बिल्कुल निकाल सकते हैं। P का जो कोऑर्डिनेट होगा, ठीक है, P का जो कोऑर्डिनेट हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, minus A E comma minus B square by A. ठीक है क्या। और सिमिलरली Q का कोऑर्डिनेट जो हो जाएगा वो हो जाएगा A E comma minus B square by A. ठीक है, यानी हमें एसेंट्रिसिटी चाहिए होगी, A और B की तो वैल्यू हम जानते ही हैं, तो यहाँ से एसेंट्रिसिटी क्या हो जाएगी, root over One minus b square by a square that is one by four. तो ये वैल्यू आ, आपकी आ गई रूट थ्री बाई टू। तो यहाँ से फिर P का कोऑर्डिनेट जो हो जाएगा वो ए ई, ए की वैल्यू टू है, eccentricity root three by two है, तो ये minus root three comma b square is one and a is two, तो माइनस वन बाई टू आ गया। सिमिलरली Q का कोऑर्डिनेट आपके पास आ जाएगा root three comma minus one by two. ठीक है, P और Q के कोऑर्डिनेट्स तो निकल गए। अब क्या दिया हुआ है कि the equation of parabolas with latus rectum P Q, यानी अब हमारे पास PQ क्या है, लेटस रेक्टम हो गया। ठीक है, तो अब हम Ellipse को छोड़ के, ठीक है, पैराबोला पे आते हैं। तो ये जो है पैराबोला का लेटस रेक्टम है। अब यहां से इसको लेटस रेक्टम बनाते हुए दो पैराबोला पॉसिबल हैं। कौन से? एक तो इस तरीके का कुछ पैराबोला बन जाएगा, इसको फिर से ड्रॉ कर लेते हैं। एक पैराबोला हमारा कुछ इस तरीके से बनता हुआ दिखेगा, है ना, और सिमिलरली आपको दूसरा एक और पैराबोला कुछ इस तरीके से बनता हुआ दिखेगा। ठीक है, तो लेटस रेक्टम सेम रहते हुए आपके पास दो पैराबोला पॉसिबल है। अब इन दोनों पैराबोला का आपको इक्वेशन निकालना है। तो देखिए लेटस रेक्टम है हमारे पास, तो इसका ये जो सेंटर होगा यहाँ पे, ये तो हमारा फोकस दे देगा, यानी लेटस रेक्टम के एंड पॉइंट्स का जो मिड पॉइंट है वो हमारा क्या दे देगा, फोकस। तो यानी क्लियरली यहाँ से फोकस का कोऑर्डिनेट अगर हम निकालें पैराबोला का, तो वो इन दोनों पॉइंट्स का मिड पॉइंट हो गया, है ना। तो y कोऑर्डिनेट तो माइनस हाफ ही रहा, x कोऑर्डिनेट हमारा क्या हो जाएगा, जीरो। तो फोकस हो गया हमारा जीरो कॉमा माइनस हाफ। ठीक है, फोकस हो गया। अब इसके करस्पॉन्डिंग डायरेक्ट्रिक्स हमें निकालना पड़ेगा, है ना। तो डायरेक्ट्रिक्स निकालने के लिए देखिए ये डिस्टेंस जो होता है यहां से लेके यहां तक वाला जो डिस्टेंस होता है ये टू ए को रिप्रेजेंट करता है, है ना, टू ए को रिप्रेजेंट करता है। क्लियर है? ये किसको रिप्रेजेंट करता है, टू ए को रिप्रेजेंट करता है, क्योंकि लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम हमारे पास फोर ए होता है ना। तो यानी यहां से टू ए की वैल्यू देखें तो ये तो रूट थ्री दी हुई है, तो ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी, रूट थ्री बाई टू। और डायरेक्ट्रिक्स जो होगा हमारा वो फोकस से टू ए डिस्टेंस पे होता है, फोकस से टू ए डिस्टेंस पे होता है, है ना। तो फोकस से टू ए डिस्टेंस इस तरफ आए तो वन ऑफ द डायरेक्ट्रिक्स जो हो जाएगा हमारे पास, ठीक है, यहां जीरो मतलब माइनस हाफ से आप कितने डिस्टेंस पे जा रहे हो, टू ए डिस्टेंस पे जा रहे हो, तो minus half minus root three, है ना। क्लियर है क्या? Minus half minus root three. और दूसरा ये हो जाएगा यहां से ट्वाइस ऑफ डिस्टेंस अगर हम ले लें तो minus half plus रूट थ्री, है ना। लेकिन अगर हम देखें ध्यान से तो एक तो तरीका है कि फोकस और डायरेक्ट्रिक्स आप निकाल लीजिए और P S is equal to P M वाले फॉर्मूले से, P S square is equal to P M square वाले फॉर्मूले से आप निकाल लीजिए। यहाँ पे लेकिन हमें क्लियरली एक एडेड एडवांटेज ये है कि हम दोनों पैराबोला देख रहे हैं कि दोनों पैराबोला के करस्पॉन्डिंग जो एक्सिस है वो हमारा वाई एक्सिस है, ठीक है। दोनों पैराबोला के करस्पॉन्डिंग एक्सिस जो है वो वाई एक्सिस है, यानी जो पैराबोला का हमारा नेचर आएगा वो किस फॉर्म में आएगा, x square is equal to four a y minus y one के फॉर्म में आएगा, क्योंकि वर्टेक्स हमारा ओरिजिन नहीं है, ठीक है। वर्टेक्स का एक्स कोऑर्डिनेट तो जीरो होगा लेकिन वाई कोऑर्डिनेट जीरो होना जरूरी नहीं है। तो ये हमारा पैराबोला कुछ इस फॉर्म में आएगा, ठीक है। ए की वैल्यू हम क्लियरली यहाँ पे निकाल चुके हैं root three by two, A की वैल्यू निकाल चुके हैं रूट थ्री बाई टू। अब बस और हमें कुछ नहीं, वर्टेक्स चाहिए। तो इस वाले पैराबोला के करस्पॉन्डिंग अगर हम देखें तो हमारा वर्टेक्स क्या हो जाएगा, इस वाले पैराबोला के करस्पॉन्डिंग यहाँ से ए डिस्टेंस नीचे हमारा वर्टेक्स हो जाएगा। तो इसका वर्टेक्स हो गया एक्स कोऑर्डिनेट तो जीरो और y coordinate minus half minus root three by two आ जाएगा, ठीक है क्या। और इस वाले पैराबोला के करस्पॉन्डिंग अगर हम वर्टेक्स देखें, है ना, तो हमारे पास क्या आ जाएगा, एक्स कोऑर्डिनेट तो जीरो, लेकिन इस केस में माइनस हाफ और plus root three by two आ जाएगा, क्योंकि ऊपर चला गया ना, तो minus half plus root three by two, ठीक है क्या। ये पैराबोला ओपनिंग अपवर्ड्स है तो ए की वैल्यू पॉजिटिव रहेगी, ये पैराबोला ओपनिंग डाउनवर्ड्स है तो ए की वैल्यू नेगेटिव रहेगी। तो अब यहाँ पे हम दोनों पैराबोला का इक्वेशन एक साथ लिख सकते हैं, क्योंकि पैराबोला तो हमारा इसी फॉर्म में आने वाला है, x square is equal to four a y के फॉर्म में। तो देखिए x square is equal to a की वैल्यू पॉजिटिव ली तो ये वाला पैराबोला आ रहा है, तो ये फोर ए, ए की वैल्यू एक बार पॉजिटिव ले सकते हैं, एक बार नेगेटिव ले सकते हैं, और ये हो गया रूट थ्री, है ना। अब देखिए y माइनस, अब जब पॉजिटिव लिया है तो वर्टेक्स हमारा ये वाला वर्टेक्स लेना है, है ना। तो जब प्लस लिया है तो वर्टेक्स हो जाएगा minus half minus root three by two, यानी यहाँ पे हो गया plus half and plus root three by two, ठीक है क्या। और जब आप माइनस लोगे तो ये वाला पैराबोला हुआ, तो उस केस में वर्टेक्स हो जाएगा minus half plus root three by two, यानी ये तो प्लस हाफ रहेगा, यहाँ पे एक माइनस साइन आ जाएगा, है ना। तो ये एक साथ अगर आपको लिखना है तो इस तरीके से लिख सकते हैं, आप चाहें तो इसको प्रॉपर फिर आगे सिंप्लीफाई भी कर सकते हैं। तो यहाँ से भी टू से, मतलब एक टू यहाँ पे रूट थ्री बाई टू होगा, एक टू इसको दे दीजिए और एक टू इनको दे दीजिए, तो ये बन जाएगा आपका plus minus root three ये बन गया two y plus one and plus minus root three, ठीक है क्या। अब देखिए ध्यान से, इसको खोल लेते हैं बारी बारी से अलग अलग करके। तो एक इक्वेशन बन जाएगा, जब आप प्लस साइन लोगे तो ये बन जाएगा x square is equal to, plus sign ले रहे हैं तो टू रूट थ्री वाई, ठीक है, एंड ये यहाँ पे मल्टीप्लाई होगा plus root three and plus three, ठीक है। आप चाहें तो इसको इस तरफ ले लें, तो पहला इक्वेशन बन गया x square minus two root three y is equal to three plus root three, है ना। और दूसरा इक्वेशन हो जाएगा, सेकेंड इक्वेशन इसी का नेगेटिव साइन लेने के बाद, तो ये बन जाएगा x square is equal to minus two root three y. अब नेगेटिव साइन ले रहे हैं तो यहाँ पे बन जाएगा माइनस रूट थ्री, और यहाँ भी नेगेटिव, यहाँ भी नेगेटिव, तो ये प्लस थ्री वापस से बन गया। तो ये इक्वेशन बन गया हमारे पास x square plus two root three y is equal to three minus root three, ठीक है। तो एक ऑप्शन हो गया हमारा x square minus two root three y is equal to three plus root three. तो देखिए कौन सा आ रहा है, ये बी ऑप्शन दिख रहा है मुझे, और x square plus two root three y is equal to three minus root three, तो यहाँ पे सी ऑप्शन भी मुझे दिख रहा है। तो ऑप्शन हमारा सही जो होगा वो कौन कौन सा हो गया, बी एंड सी, ठीक है। चलिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, let the eccentricity of hyperbola be reciprocal to that of ellipse this, ठीक है। तो एक काम करते हैं, पहले Ellipse को प्रॉपर स्टैंडर्ड फॉर्म में लिख लेते हैं। तो Ellipse है हमारा एक्स स्क्वायर बाई फोर, ठीक है, plus y square is equal to one, और इसका एसेंट्रिसिटी कितना हो जाएगा, eccentricity root over one minus b square upon a square, तो ये हो गया हमारे पास रूट थ्री बाई टू, ठीक है। Ellipse निकल गया, एसेंट्रिसिटी निकल गया। तो hyperbola की जो एसेंट्रिसिटी होगी वो कितनी हो जाएगी, hyperbola हमें दिया हुआ है x square by a square minus y square by b square is equal to one, तो इसकी एसेंट्रिसिटी होती है root over one plus b square by a square, और ये इसका रेसिप्रोकल है तो ये टू अपॉन रूट थ्री हो गया। आप चाहें तो स्क्वायर करके हटा सकते हैं, तो यानी यहाँ से हमारे पास b square by a square की जो वैल्यू आएगी वो वन अपॉन थ्री आ जाएगी, ठीक है। तो बी स्क्वायर और ए स्क्वायर के बीच में Relation पता चल गई हमें। और ये भी दिया हुआ है कि if hyperbola passes through a focus of the ellipse, तो इस Ellipse का एक फोकस हमारा क्या हो जाएगा, ठीक है। अगर हम एक फोकस लें हमारे पास, इनफैक्ट दोनों ही फोकस ले लें, तो plus minus a e comma zero, a हमारे पास कितना है, ए हमारे पास कितना है टू, तो ये plus minus root three comma zero आ जाएगा।
है ना। तो ये फोकस। अब यहाँ से ये Ellipse क्या, ये hyperbola क्या होता है, if hyperbola passes through a focus of the ellipse, तो ये या तो रूट थ्री कॉमा जीरो से पास हो रहा होगा या फिर minus root three comma zero से पास हो रहा होगा। इन एनी केस जब आप इसमें पुट करोगे, ठीक है, तो आपके पास इक्वेशन क्या आ जाएगा, since this passes through root three comma zero, है ना, तो यहाँ पे हो गया three upon a square minus zero is equal to one. तो यानी यहाँ से ए स्क्वायर की तो वैल्यू आ गई थ्री, और बी स्क्वायर जो था हमारा वो कुछ नहीं ए स्क्वायर बाई थ्री था इस इक्वेशन से। क्लियरली देखो b square is equal to a square by three था, तो ये वैल्यू आपकी आ गई वन। यानी कहने का मतलब जो hyperbola आ गया वो बड़ा अच्छे से इक्वेशन बन गया हमारा x square by three minus y square by one is equal to one. Hyperbola का इक्वेशन आ गया। तो अब ऑप्शन देख लेते हैं। पहला ऑप्शन तो गलत हो गया क्योंकि हमारा hyperbola था x square by three minus y square by one और यहाँ पे टू दिया हुआ है, तो this option is wrong. Focus of hyperbola, eccentricity हमें पता है two upon root three, a की वैल्यू पता है हमें रूट थ्री, तो फोकस क्या हो जाएगा हमारा A E, that is root three, in fact plus minus A E comma zero, है ना, तो ये बन जाएगा plus minus root three that is a, and eccentricity is two upon root three comma zero, यानी यहाँ से क्लियरली हमारे पास फोकस आ गया टू कॉमा जीरो। तो यानी ये ऑप्शन तो plus minus two comma zero है ना, तो ये ऑप्शन तो सही हो गया। A focus of hyperbola is two comma zero is correct. Eccentricity of hyperbola root five by three, ये तो ऐसे ही गलत हो गया क्योंकि eccentricity two upon root three है। And equation of hyperbola is x square minus three y square, तो इसको अगर आप सिंप्लीफाई करोगे तो ये इक्वेशन क्या बनेगा, x square minus three y square is equal to three, तो क्लियरली डी ऑप्शन हमारा सही हो गया। ठीक है, तो ए गलत, बी सही, सी गलत और डी सही हो जाएगा। ठीक है, अगले सवाल पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, एक circle दिया हुआ है हमें C one, x square plus y square is equal to three. ठीक है, ये हमें सी वन दिया हुआ है विथ सेंटर एट ओरिजिन। ठीक है, intersects the parabola x square is equal to two y. तो एक काम करते हैं, जैसे जैसे हम क्वेश्चन पढ़ते जाते हैं वैसे वैसे इसका डायग्राम ड्रॉ करते जाते हैं। ठीक है, तो हमारे पास मान लीजिए ये हमारा वाई एक्सिस हो गया और ये हमारा कुछ एक्स एक्सिस हो गया। ठीक है, circle है x square plus y square is equal to three, centre zero comma zero और रेडियस रूट थ्री दिख रहा है हमें, तो ये circle हो गया सी वन। ठीक है, फिर हमें दिया हुआ है intersects the parabola x square is equal to two y. ठीक है, तो y is equal to x square by two है, है ना, y is equal to x square by two है, तो ये कुछ इस तरीके से पैराबोला होगा सपोज।
है ना, कुछ इस तरीके से हो जाएगा। अब ये कहाँ पे इंटरसेक्ट करता है, at point P in first quadrant, so this point is given as P, ठीक है। अब दिया जा रहा है कि let the tangent to circle C1 at P touches two circles C2 and C3। तो हमने क्या किया, P पे टेंजेंट ड्रॉ किया, ठीक है, सर्कल के सर्कल पे हमने टेंजेंट ड्रॉ किया through P, touching the parabola at P, कुछ इस तरीके से हो जाएगा, ठीक है। ये कुछ टेंजेंट हो गया हमारा। और दिया हुआ है ये जो टेंजेंट है ये दो सर्कल्स को टच करता है C2 and C3 at R2 and R T, R3 respectively, और C2 और C3 का इक्वल रेडियाई दिया हुआ है टू रूट थ्री। दोनों का रेडियस जो दिया हुआ है वो क्या दिया हुआ है, इक्वल दिया हुआ है। तो एक काम करते हैं, इसको थोड़ा नीचे लेते हैं और डायग्राम को थोड़ा बड़ा बना, बनाना पड़ेगा हमें। तो एक काम करते हैं, इसको थोड़ा सा इस तरफ ले लेते हैं ताकि क्लैरिटी हमें अच्छे से दिखे। तो मान लेते हैं एक जो सर्कल है, ठीक है, सेंटर हमें क्या दिया हुआ है, suppose C2 and C3 have equal radii two root three and centers Q2 and Q3 respectively, और Q2 और Q3 y axis पे लाई करता है, ठीक है। तो मतलब जो सर्कल्स हम ड्रॉ करने वाले हैं उसका सेंटर जो होगा वो y axis पे होगा। तो सपोज मान लीजिए एक सर्कल ये हो गया, ठीक है, और सेम रेडियस का, ठीक है, दूसरा सर्कल। एक काम करते हैं, अब तो ये, अ, सर्कल और ये पैराबोला का काम इतना ज़्यादा है नहीं हमारा, लेकिन फिर भी चलिए ऐसे ही रख लेते हैं फॉर द टाइमिंग। इस सर्कल को ही एक काम करते हैं, कॉपी कर लेते हैं, ठीक है, और इसी को हम पेस्ट कर लेते हैं। तो ये कुछ इस तरीके का सीन बना, ठीक है, इस तरीके का सीन बना। ये इसको आगे बढ़ा लेते हैं ताकि सेंटर हमारा क्लियर दिखे। तो इसका सेंटर था, ठीक है, Q2, और इसका सेंटर सपोज कहीं यहाँ होगा, ठीक है, Q3, ठीक है। अब हमें क्या पूछा जा रहा है, Q2 और Q3 के बीच का डिस्टेंस, R2 और R3 के बीच का डिस्टेंस, क्योंकि ये पॉइंट है R2 और ये पॉइंट है R3, ठीक है, ये पॉइंट है आर थ्री और एरिया ऑफ ट्रायंगल बाकी जो भी वैल्यूज, यानी क्लियरली हमें यहाँ पे है ना पहले तो Q2 और Q3 निकालने के बारे में सोचना चाहिए, है ना। तो देखिए इस circle का ये पहले तो हम लाइन का इक्वेशन ड्रॉ कर लेते हैं। तो हमारे पास circle तो क्लियर था, circle है हमारे पास x square plus y square is equal to three और पैराबोला हमारे पास दिया हुआ है x square is equal to two y. तो इनको सॉल्व करके एक काम करते हैं, p का कोऑर्डिनेट पहले निकाल लेते हैं। तो एक्स स्क्वायर की वैल्यू टू वाई यहाँ सब्सटीट्यूट कर दीजिए तो इक्वेशन बन गया y square plus two y minus three is equal to zero, which can be factorized as y plus three into y minus one is equal to zero, है ना। तो सिंस हमें दिया हुआ था कि p is in first quadrant तो y पॉजिटिव होगा, तो यहाँ से y की वैल्यू वन आ गई, तो इसके करस्पॉन्डिंग x की वैल्यू हमारे पास क्या आ जाएगी, रूट टू आ जाएगी। तो यानी p का जो कोऑर्डिनेट आ गया वो आ गया आपका रूट टू कॉमा वन। अब इस p पे हम इस वाले circle पे टेंजेंट ड्रॉ कर रहे हैं, तो जो टेंजेंट का इक्वेशन आएगा, ठीक है, टेंजेंट का इक्वेशन, तो वो सीधे t is equal to zero से निकाल लेते हैं। तो ये हो जाएगा root two x plus x x one plus y y one is equal to constant, तो इज इक्वल टू थ्री। तो ये हमारे टेंजेंट का इक्वेशन आ गया x root two x plus y is equal to three, ठीक है क्या, ओके। अब यहां से हम देखें तो ये जो circle है, है ना, ये दोनों circle का रेडियस हमें पता है, ये डिस्टेंस हमें पता है टू रूट थ्री। तो सेंटर निकालने के लिए मान लेते हैं इसके सेंटर का कोऑर्डिनेट जीरो कॉमा बी है। तो क्लियरली जीरो कॉमा बी का डिस्टेंस इस टेंजेंट लाइन से कितना होना चाहिए, टू रूट थ्री। तो डिस्टेंस फॉर्मूला यूज कर लेते हैं। तो हमारे पास इसको हम प्रॉपर इक्वेशन के फॉर्म में लिख लेते हैं, तो ये minus three is equal to zero कर लेते हैं, है ना, ताकि डिस्टेंस फॉर्मूला लगाने में हमें आसानी हो जाए। तो जीरो कॉमा बी से इस लाइन का डिस्टेंस कितना होगा, तो x is equal to zero, y is equal to b डाल दीजिए, तो b minus three upon square root of coefficient of x square plus coefficient of y square, यहाँ मॉडुलस होगा, इज इक्वल टू ये वैल्यू कितनी दी हुई है, टू रूट थ्री। तो ये इसको इधर लाके मल्टीप्लाई कर लीजिए, तो ये mod of b minus three की जो वैल्यू आएगी ये आ जाएगी सिक्स, तो यानी b माइनस थ्री की वैल्यू सिक्स और माइनस सिक्स आ जाएगी, यानी b की जो वैल्यू आ गई वो कितनी आ गई, नाइन और माइनस थ्री। यानी क्लियरली दो सर्कल्स ऐसे पॉसिबल हैं और वो हमें दिया भी हुआ है दो ऐसे सर्कल पॉसिबल हैं। तो Q2 जो है इसका कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा, इसका कोऑर्डिनेट हो जाएगा, इसमें y कोऑर्डिनेट हमारा पॉजिटिव रहने वाला है तो ज़ीरो कॉमा नाइन, और Q3 जो होगा वो हमारा ज़ीरो कॉमा माइनस थ्री हो जाएगा। तो क्लियरली हम देख रहे हैं Q2 और Q3 का कोऑर्डिनेट मिल गया, तो Q2 Q3 के बीच का जो डिस्टेंस आ रहा है वो 12 यूनिट्स आ रहा है। तो ये यहाँ से फर्स्ट ऑप्शन तो सही हो गया, ठीक है। अब बात आती है R2 और R3 के बीच का डिस्टेंस निकालना, R2 और R3 के बीच का डिस्टेंस निकालना, ठीक है। अब ये कैसे निकालेंगे, ठीक है, तो दूसरा इसमें हम लोग क्या कर सकते हैं, पाइथागोरस थ्योरम हम लोग बहुत आसानी से यूज कर सकते हैं। कैसे? तो देखिए ये जो दो ट्रायंगल हमें दिख रहा है, इसको अगर हम एक काम करते हैं, बाकी अब किसी भी चीज़ की ज़रूरत है नहीं, ठीक है, तो इसको अगर थोड़ी देर के लिए हम आइसोलेट करके इस तरीके से देखें तो एक ट्रायंगल हमें ये बनता दिख रहा है, है ना, और दूसरा ट्रायंगल इसके सेंटर से अगर हम आर थ्री को ज्वाइन कर दें तो ये बनता हुआ दिख रहा है। और क्लियरली ये दोनों ट्रायंगल आप देख रहे हैं ये कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल्स हैं। क्यों? क्योंकि ये डिस्टेंस इज इक्वल टू ये डिस्टेंस है, ठीक है, ये एंगल बराबर ये एंगल, ये एंगल बराबर ये एंगल, ये एंगल बराबर ये एंगल। तो क्लियरली ये दोनों क्या हैं, कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल्स हैं। तो कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल्स हैं तो ये वाला जो डिस्टेंस होगा ये Q2 Q3 के डिस्टेंस का हाफ हो जाएगा। So this distance will be equal to six. अगर ये डिस्टेंस सिक्स हो गया और ये डिस्टेंस टू रूट थ्री दिया हुआ है तो ये वाला डिस्टेंस हम निकाल सकते हैं और इसका ट्वाइस जो होगा वही आर टू और आर थ्री का डिस्टेंस हो जाएगा, है ना। तो सिंपल पाइथागोरस लगा के हम इजीली इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो आर टू आर थ्री का जो डिस्टेंस होगा this will be twice of root over, hypotenuse पता है, परपेंडिकुलर पता है, बेस का हमें वैल्यू निकालना है, तो six square minus two root three whole square, है ना। तो ये कितना हो जाएगा, twice of thirty six and this will be minus twelve, तो टू रूट ट्वेंटी फोर हो गया। टू रूट ट्वेंटी फोर, आप चाहें तो टू और कॉमन निकाल लीजिए, तो four root six, so four root six will be our answer. तो ये बी ऑप्शन भी सही हो गया। तो आर टू आर थ्री का भी डिस्टेंस निकल गया। अब चाहिए हमें area of triangle O R two R three. तो यहाँ पे ये जो ट्रायंगल हमें बन रहा है वो ये वाला ट्रायंगल दिख रहा है, ठीक है ना, ये वाला ट्रायंगल, इसका एरिया निकालना है।
तो देखिए ये डिस्टेंस तो हमें पता है, आर टू आर थ्री का डिस्टेंस फोर रूट सिक्स, तो यानी ओरिजिन से इस लाइन पे अगर हम परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकाल लें, जो, जो यानी जो टेंजेंट लाइन है इस पे परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकाल लें, तो half perpendicular distance into, uh, R two R three, ये हमारा area of triangle R two R three हो जाएगा। ठीक है, तो एक काम करते हैं, इसको मैं ज्वाइन कर देता हूँ, देखिए आपको समझ में आए। एक दूसरा कलर ले लेते हैं और थोड़ा इसका बढ़ा देते हैं, तो ये वाला जो ट्रायंगल बनता हुआ दिख रहा है हमें, ठीक है, इसका एरिया हमें निकालना है। तो यहाँ से इस लाइन पे परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं और इस डिस्टेंस को डी बोलते हैं। ठीक है, तो देखिए डी का हम वैल्यू कैसे निकालेंगे, तो ओरिजिन से हमें परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकालना है। टेंजेंट है हमारे पास कौन सा, टेंजेंट का इक्वेशन है root two x plus y minus three is equal to zero. तो टेंजेंट था हमारे पास रूट टू एक्स, ठीक है, plus y minus three is equal to zero, और डिस्टेंस हमें ओरिजिन से निकालना है, तो ये कितना हो जाएगा, mod of minus three upon root three, है ना, यानी ये तो सिंपली ये डिस्टेंस आ गया रूट ऑफ थ्री। ठीक है, तो देयरफॉर एरिया हो जाएगा half d into R two R three. ठीक है क्या, यानी ये बन गया half d is how much, root three, और आर टू आर थ्री हमारे पास फोर रूट सिक्स आ चुका है। ठीक है, तो यहाँ से देखिएगा तो ये एरिया कितना बन जाएगा, ये एरिया बन जाएगा सिक्स रूट टू। ठीक है, this area will become six root two. Clear, all right. फिर इसमें एक और सवाल है, तो यानी सिक्स रूट टू ये भी ऑप्शन हमारा सही हो गया। डी ऑप्शन है area of triangle P Q two Q three, तो पी क्यू टू और क्यू थ्री, अब ये तो बहुत ही आसान हो गया। क्यू टू क्यू थ्री का डिस्टेंस हमें पता है, पी का कोऑर्डिनेट भी हमें पता है, तो ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस जो पी का वाई एक्सिस से होगा, यानी इसका एक्स कोऑर्डिनेट, वही उसका परपेंडिकुलर डिस्टेंस हो गया। तो ये तो बड़ा सिंपल सा हो गया। ठीक है, तो यहाँ पे delta P Q two Q three अगर हम निकालेंगे तो ये हो जाएगा हाफ पी का x coordinate that is root two, और क्यू टू क्यू थ्री हमने निकाला था ट्वेल्व, यानी यहाँ से भी ये वैल्यू कितनी हो जाएगी six root two. So this area is also going to be equal to six root two, है ना। तो यहाँ से देखें तो ये डी ऑप्शन हमारा गलत हो गया, क्योंकि आंसर डी ऑप्शन में हमारे पास फोर रूट टू दिया हुआ है, लेकिन हमारा आंसर कितना आना चाहिए था सिक्स रूट टू। ठीक है, so this will be the correct answer.
चलिए अगला सवाल देखते हैं। तो देखिएगा कि जब हम मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन कर रहे हैं तो उसमें हमारे पास वर्किंग थोड़ी ज़्यादा हो जाती है क्योंकि हमें सारे ऑप्शंस वहाँ पे वेरीफाई करने होते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट सवाल देखते हैं। TP and TQ are tangents to parabola y square is equal to four x. ठीक है, तो एक काम करते हैं, सबसे पहला काम पैराबोला बना लेते हैं। So let's draw the parabola. तो ये y square is equal to four x हमारा पैराबोला हो गया। ठीक है, सॉरी, ठीक है, तो ये पैराबोला हो गया। अब हमारे पास टीपी और टीक्यू दो टेंजेंट्स हैं, तो आइए ड्रॉ कर लेते हैं। सपोज एक ये टेंजेंट टीपी हो गया और ये टेंजेंट हमारा टीक्यू हो गया। ठीक है, so suppose this point is T, this point is P, है ना, and this point is Q. ये हो गया। अब हमें क्या दिया हुआ है कि normal at P and Q intersect at point R on the curve, यानी हम P और Q पे जो नॉर्मल ड्रॉ कर रहे हैं, तो सपोज इस पे नॉर्मल हमारा कुछ इस तरीके से आया है ना, और इस पे नॉर्मल हमारा कुछ इस तरीके से आया। ये वापस से कहाँ पे इंटरसेक्ट कर रहे हैं, कर्व पे इंटरसेक्ट कर रहे हैं पॉइंट आर पे। तो ये 90 डिग्री है और ये 90 डिग्री है, ध्यान रखेंगे। ऑलराइट, अब क्या दिया हुआ है कि the locus of centre of circle circumscribing triangle TPQ is a parabola. ठीक है, तो टीपीक्यू को सर्कमस्क्राइब करता हुआ सर्कल, अब ये बड़ा ही इंटरेस्टिंग सा केस है। क्यों? क्योंकि जो सर्कल टीपीक्यू को सर्कमस्क्राइब करेगा वो आर से भी पास होगा। देखिए ये बात आपको समझ में आई कि नहीं। ये इसलिए ऐसा होगा क्योंकि ये तो साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल हो गया ना, ये सर्कल ऐसा बनता हुआ नहीं दिख रहा है, लेकिन आप समझ लीजिए। ठीक है, तो क्यों? क्योंकि ये साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है। तो यहाँ पे क्लियरली अगर हम देखें तो ये जो सरकम सेंटर होगा ये और कहीं नहीं बल्कि ये आरटी का मिड पॉइंट होगा। So this is the circumcentre of the triangle TPQ। ठीक है, अब इसका ही हमें क्या निकालना है, लोकस निकालना है। ठीक है, तो अगर इसका कोऑर्डिनेट P का हम लिखते हैं, लेट अस से A की वैल्यू 1 है, तो यहाँ पे T1 square comma two T one, Q का कोऑर्डिनेट अगर हम लिखते हैं suppose T two square comma two T two, है ना, तो इस t का कोऑर्डिनेट क्या हो जाता है, a t one t two, a की वैल्यू वन है and a times of t one plus t two, ठीक है। R का कोऑर्डिनेट अब यहाँ पे ध्यान से देखिए, R का कोऑर्डिनेट क्या होता है, R का कोऑर्डिनेट अगर हम टी थ्री लेते हैं तो Relation ये होता है कि अगर मान लीजिए किसी भी दो पॉइंट पे अगर हम नॉर्मल ड्रॉ करते हैं और वापस से वो पैराबोला पे इंटरसेक्ट करता है, तो एक तो Relation हो जाता है कि T one into T two is equal to two, एक तो Relation ये हो जाता है, और दूसरा Relation ये हो जाता है कि T one plus T two plus T three is equal to zero. ये दो Relation हमारे पास होते हैं, ठीक है। अब देखिए तो r का कोऑर्डिनेट पूरा प्रॉपरली ही लिख लेते हैं, T three square comma two T three, है ना। तो ये हो गया आपका T three square comma two T three, ठीक है। तो C का अगर मैं कोऑर्डिनेट h कॉमा k मान लूँ तो h की वैल्यू देखिए क्या हो जाएगी, sum of x coordinates, sum of x coordinates हो गया T one T two plus T three whole square divided by two, और k की वैल्यू हो गई सम ऑफ y coordinates, तो ये T one plus T two और यहाँ पे प्लस टू टी थ्री, है ना, डिवाइडेड बाई टू। तो ये हमारे पास Relation है और ऊपर के दोनों Relation को यूज करके हमें क्या करना है, टी वन टी टू और टी थ्री को एलिमिनेट करना है। तो टी वन टी टू की वैल्यू हम यहाँ पे टू डाल देते हैं, तो यहाँ से इक्वेशन बन जाएगा T three square is equal to two h minus two, और यहाँ से T one plus T two plus T three तो ज़ीरो हो गया, तो यहाँ से टी थ्री की वैल्यू कितना हो जाएगी, टू के। इन दोनों से हम टी थ्री को एलिमिनेट कर सकते हैं, टी थ्री की वैल्यू टू के यहाँ पे सब्सटीट्यूट कर दीजिए, तो ये बन जाएगा four k square is equal to twice of h minus one. So therefore जो लोकस हो गया हमारे पास वो क्या हो जाएगा, टू टू कॉमन कैंसिल कर दीजिए तो two y square is equal to x minus one, ठीक है। तो two y square is equal to x minus one हमारे पास हो गया। आप स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखना चाहें तो y square is equal to half of x minus one will be the equation of parabola. अब देखिए यहाँ से हमें क्या-क्या निकालना है, यहाँ से वर्टेक्स निकालना है, फुट ऑफ डायरेक्ट्रिक्स निकालना है, लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम निकालना है और फोकस निकालना है, ठीक है। तो वर्टेक्स पैराबोला हमारा क्या हो गया था, y square is equal to half of x minus one, ठीक है। तो इसका वर्टेक्स क्लियरली हमें दिख रहा है, क्या हो जाएगा, वन कॉमा ज़ीरो, ठीक है। फिर हमें क्या निकालना था, वर्टेक्स के बाद हमें निकालना था foot of directrix, length of latus rectum. Length of latus rectum, इसको अगर हम प्रॉपर फॉर्म में लिखें तो four into one by eight है ना, और एक्स माइनस वन, तो लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम तो हमारे पास क्या हो जाता है फोर ए, और फोर ए के बदले में यहाँ क्लियरली हाफ लिखा हुआ है तो ये क्या हो जाएगा हाफ। तो यहाँ पे देखिए vertex one comma zero is correct, length of latus rectum one by four will be wrong क्योंकि लेटस रेक्टम का लेंथ हमारा हाफ आया है। अब फोकस और फुट ऑफ डायरेक्ट्रिक्स निकालना है, तो इसका फोकस, फोकस क्या हो जाता है, फोकस हो जाता है x minus one is equal to a होगा, तो वन प्लस ए, ए की वैल्यू कितनी है one by eight and comma zero, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा हमारे पास nine by eight comma zero, ठीक है, क्योंकि अगर सिर्फ x रहता तो हमारा फोकस हो जाता a कॉमा जीरो, लेकिन सिंस यहाँ x माइनस वन है तो फोकस क्या हो जाएगा one plus a comma zero, ठीक है। तो nine by eight comma zero हमारा फोकस आया, तो nine by eight comma zero is correct. Foot of directrix क्या होता है, फुट ऑफ डायरेक्ट्रिक्स हमारा हो जाता है, ठीक है, x is equal to minus a and y is equal to zero. तो सिंस यहाँ x की वैल्यू x के बदले में x माइनस वन है तो डायरेक्ट्रिक्स हो जाएगा वन माइनस ए, तो one minus one by eight comma zero, that is you'll have seven by eight comma zero, ठीक है। तो यहाँ से देखिए तो ये भी सही आया क्या, बिल्कुल सही आया। तो यानी यहाँ से हमारे पास ये चार में से तीन ऑप्शन सही हो जाएंगे, ए बी एंड डी, ठीक है। कैलकुलेशन एक बार ध्यान से देख लीजिए, अगर आपको नहीं समझ में आया होगा तो मैं एक बार फिर से समझा देता हूं कि y square is equal to four, a के बदले में वन बाई एट है और x के बदले में x माइनस वन है। तो अब जब फोकस इसका निकालिएगा ना तो x minus one is equal to a होगा, x minus one is equal to eight and y is equal to zero. तो क्लियरली x की वैल्यू नाइन बाई एट आ गई यहाँ से और y is equal to zero आ गया। और फुट ऑफ डायरेक्ट्रिक्स आप निकालिएगा है ना, तो वो क्या हो जाएगा x minus one is equal to minus a and y is equal to zero. तो clearly x is equal to seven by eight और y is equal to zero आ जाएगा हमारा आंसर, ठीक है। चलिए अगले सवाल पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि the tangent P T and normal P N to the parabola at point P on it meet its axis at point T and N, ठीक है। तो एक पैराबोला है हमारे पास y square is equal to four a x. चलिए ड्रॉ कर लेते हैं।
तो ये हमारा पैराबोला हो गया y square is equal to four a x, ठीक है। फिर हमने क्या किया है कि कोई पॉइंट P लिया, इस पे एक नॉर्मल ड्रॉ किया, है ना, और एक टेंजेंट ड्रॉ किया। टेंजेंट जो है वो एक्सिस को T पे इंटरसेक्ट करता है और नॉर्मल जो है वो एक्सिस को N पे इंटरसेक्ट करता है, ठीक है। अब हमें दिया हुआ है कि locus of centroid of triangle PTN, तो अगर P का कोऑर्डिनेट हमने लिया A T square comma two A T, ठीक है, तो टेंजेंट का इक्वेशन क्या होता है, y t is equal to x plus A T square, है ना, और नॉर्मल का इक्वेशन होता है y plus T x is equal to two A T plus A T cube. तो क्लियरली जो t का कोऑर्डिनेट, ये इसको टी ए बोल देता हूं और एन ओ बोल देता हूं, तो t का कोऑर्डिनेट जो होगा वो टेंजेंट का intersection axis that is y is equal to zero से, तो क्लियरली ये बन जाएगा minus A T square comma zero. और नॉर्मल का इंटरसेक्शन जो एक्सिस से आप लीजिएगा तो इसमें y is equal to zero डाल दीजिए, तो ये x coordinate two a plus A T square comma zero आ जाएगा। तो आपके पास p भी आ गया, t भी आ गया, n भी आ गया। तो सेंट्रॉइड अगर आप मान लीजिए सेंट्रॉइड को h कॉमा k लेते हो तो h की वैल्यू क्या हो जाएगी, sum of x coordinates divided by three. तो A T square minus A T square और two A T plus A T square का सम कितना आएगा, two a plus A T square, ठीक है, डिवाइडेड बाई थ्री, ठीक है। और k की वैल्यू क्या हो जाएगी, sum of y coordinates divided by three, तो ये तो simply two A T by three हो गया। अब इन दोनों से हमें क्या करना है, t को एलिमिनेट करना है टू फाइंड द लोकस, ठीक है। तो पहले इक्वेशन से क्लियरली t की वैल्यू आ जाएगी three k upon two a, इसको हम फर्स्ट इक्वेशन में पुट कर देते हैं, तो three h is equal to आ जाएगा two a plus a T square that is three k upon two a whole square, है ना। तो ये कितना बन गया, देखिए three h is equal to two a plus nine k square upon four a. आप चाहें तो फोर ए से मल्टीप्लाई कर लीजिए, तो ये बन जाएगा nine k square is equal to twelve h minus eight a. तो देयरफॉर लोकस इज, आप, अ, के स्क्वायर की कोएफिशिएंट से इधर डिवाइड भी कर दीजिए, तो y square is equal to, इन दोनों में से कॉमन क्या आएगा, फोर, तो फोर बाई नाइन, इनफैक्ट पूरा ट्वेल्व ही कॉमन बाहर ले लीजिए ताकि स्टैंडर्ड फॉर्म में ही दिख जाए। तो twelve by nine is basically four by three, है ना, x minus this by twelve करिएगा तो ये टू अपॉन थ्री आ जाएगा ए, ठीक है। तो ये आपका लोकस आ गया। तो यहाँ से वर्टेक्स आप बहुत आसानी से निकाल सकते हो। तो वर्टेक्स क्या हो जाएगा, y की वैल्यू 0, x की वैल्यू टू ए बाई थ्री, तो two a by three comma zero will be our vertex, यानी फर्स्ट ऑप्शन तो सही हो गया। फिर हमें निकालना है डायरेक्ट्रिक्स, ठीक है। डायरेक्ट्रिक्स निकालने के लिए एक काम करते हैं, पैराबोला का इक्वेशन वापस से इधर लिख लेते हैं। तो ये y square is equal to कितना आया था, फोर बाई थ्री, तो इसको मैं ऐसा लिखता हूँ four into one by three, ठीक है, और x minus two a by three. तो इसके करस्पॉन्डिंग जो a की वैल्यू आई है वो वन बाई थ्री आई है, ठीक है, a की वैल्यू वन बाई थ्री आई है। तो जो डायरेक्ट्रिक्स होता है, ठीक है, डायरेक्ट्रिक्स क्या हो जाता है हमारा, x is equal to minus a, तो यानी x minus two a by three is equal to minus a, तो that is minus a by three. In fact यहाँ पे a भी था, a हमने छोड़ दिया शायद, या तो यहाँ टू ए स्क्वायर होता और यहाँ ट्वेल्व ए एच होता है ना, तो यहाँ पे a भी होगा। ऑल राइट, तो यहाँ भी आपका a आएगा, तो is equal to minus a by three. तो यहाँ से आप देखिएगा and y is equal to zero, तो directrix, in fact y is equal to zero क्या इक्वेशन निकालना है ना, डायरेक्ट्रिक्स का equation x is equal to minus a होता है, तो यानी x is equal to a by three will be our equation of directrix. यहाँ से डायरेक्ट्रिक्स का equation x is equal to zero दिया हुआ है, तो ये ऑप्शन हो गया गलत। Latus rectum, latus rectum four a हो जाता है, है ना, तो क्लियरली यहाँ पे लेटस रेक्टम आपको साफ-साफ दिख रहा है कितना हो जाएगा, फोर ए बाई थ्री। यहाँ पे ऑप्शन हमें क्या दिया हुआ है, latus rectum is two a by three, this is again wrong, ठीक है। फोकस क्या हो जाएगा, फोकस हो जाएगा हमारा, focus x minus two a by three is equal to a, और a की वैल्यू है a by three and y is equal to zero. तो क्लियरली यहाँ से x की वैल्यू a और y की वैल्यू ज़ीरो आ गई, तो देयरफॉर फोकस आपका क्या आ गया, a कॉमा ज़ीरो, ठीक है। A कॉमा ज़ीरो देखिए सही है क्या, बिल्कुल सही है, ठीक है। तो यहाँ से दो ऑप्शन सही आ गया, a एंड d, ठीक है। अगले सवाल पे चलते हैं। तो यहाँ ये क्वेश्चन दिया हुआ है कि let P and Q be distinct points on the parabola such that a P, circle PQ as diameter with PQ as diameter passes through vertex O of the parabola, ठीक है। इफ तो एक काम करते हैं, ड्रॉ करना शुरू करते हैं। तो हमारे पास एक पैराबोला बनाना है हमें, y square is equal to two x. तो ये पैराबोला बना लिया हमने, y square is equal to two x, ठीक है।
फिर हमें क्या दिया हुआ है कि let P and Q be distinct points on the parabola such that a circle with PQ as diameter passes through vertex O of the parabola. ठीक है, if P lies in first quadrant and the area of triangle OPQ is 3 root 2, then which of the following is are the coordinates of P? ठीक है, चलिए, तो हमने क्या किया कि कोई भी एक कॉर्ड लिया PQ, उसको डायमीटर मानते हुए, PQ को डायमीटर मानते हुए हमने जब circle ड्रॉ किया है ना, तो मान लेते हैं ऐसा कुछ कॉर्ड है, लेट अस से, सॉरी, मान लेते हैं इस तरीके का कोई कॉर्ड है, कलर दूसरा ले लेते हैं, suppose this is a chord, और इसको डायमीटर लेते हुए अगर कोई circle ओरिजिन से पास कर रहा है तो क्लियरली ये जो कॉर्ड होगा ओरिजिन पे कितना एंगल बनाएगा, तो ये ऑब्वियसली डायमीटर है, तो ये angle in a semi circle हो गया, angle in a semi circle यानी ये 90 डिग्री हो गया, है ना। तो अगर ये P है और ये Q है, और P का कोऑर्डिनेट हम A की वैल्यू देखिए हाफ दी हुई है हमारे यहाँ, यहाँ पे इस क्वेश्चन में, तो ए टी स्क्वायर हो गया मान लीजिए T one square by two and two A T हो गया हमारे पास टी वन, ठीक है। सिमिलरली ये कोऑर्डिनेट हो जाएगा हमारे पास T two square by two and T two, ठीक है क्या। तो अगर ये यहाँ पे 90 डिग्री सबटेंड कर रहा है तो हमने पहले भी देखा है इसके करस्पॉन्डिंग कंडीशन क्या हो जाता है कि T one T two is equal to minus four, ठीक है क्या। टी वन टी टू क्या हो गया, माइनस फोर हो गया। अब हमें क्या दिया हुआ है कि if P lies in first quadrant and the area of triangle O P Q, O P Q का एरिया निकालना है, ठीक है, ओ पी क्यू का क्या निकालना है, एरिया निकालना है। तो कैसे निकालेंगे हम, तो area of triangle O P Q, ये दोनों लेंथ तो हमें पता ही चल गया क्योंकि दोनों पॉइंट पता है, तो हाफ बेस इनटू हाइट वाला फॉर्मूला लगा देंगे, है ना। तो ओ पी और ओ क्यू, ओ पी की वैल्यू कितनी होगी, तो root over T one square by four, in fact T one four by four and plus T one square, और ओ क्यू कितना हो जाएगा, root over T two four by four and plus T two square, है ना। तो ये एरिया हो गया हमारा half O P into O Q, तो O P into O Q that means square root of, ठीक है, स्क्वायर रूट ऑफ ये कितना हो गया T one to the power four upon four plus T one square into T two to the power four upon four plus T two square, है ना।
क्लियर? यहाँ से भी आप टी वन स्क्वायर कॉमन करके बाहर निकाल सकते हैं, यहाँ से भी आप टी टू स्क्वायर कॉमन करके बाहर निकाल सकते हैं। आप चाहें तो ये फोर और ये फोर भी बाहर निकाल सकते हैं। तो ये हो जाएगा one by eight mod of T one T two, है ना, स्क्वायर रूट ऑफ, यहाँ पे आपके पास बन गया T one square plus four into T two square plus four. ठीक है क्या, ये बन जाएगा। और ये एरिया आपको कितना दिया हुआ है, थ्री रूट टू, ठीक है, थ्री रूट टू दिया हुआ है। तो यहाँ से हम इसको सिंप्लीफाई करते हैं। तो टी वन टी टू की वैल्यू तो हमारे पास माइनस फोर आ गई, तो ये कट के कितना हो जाएगा, हाफ हो जाएगा, है ना। और इस हाफ को मैं इधर लेते जाता हूँ और इसको स्क्वायर कर देता हूँ, तो ये बन जाएगा, इन दोनों को मल्टीप्लाई भी कर लीजिए, तो मल्टीप्लाई करिएगा तो ये हो गया T one square T two square plus four times of T one square plus T two square and plus sixteen, ठीक है क्या, एंड प्लस सिक्सटीन। इसकी वैल्यू इक्वल टू, इधर टू से मल्टीप्लाई करके आप स्क्वायर करिएगा तो ये कितना हो जाएगा, सेवेंटी टू, ठीक है क्या। तो यानी यहाँ से ये T one square plus T, T one into T two का होल स्क्वायर है, तो ये तो सिक्सटीन हो जाएगा। तो ये सिक्सटीन और ये सिक्सटीन मिलके थर्टी टू और इधर आके माइनस होगा तो ये फोर्टी बन जाएगा। तो फोर टाइम्स ऑफ, तो क्लियरली फोर से भी डिवाइड ही कर दीजिए, तो सिंप्लीफाई करने के बाद T one square plus T two square is equal to क्या बन जाएगा, टेन। समझे आप, ये सोलह बनता, ये सोलह, तो सोलह सोलह मिलके बत्तीस, इधर जाके माइनस होगा तो यहाँ चालीस बन जाएगा, और यहाँ चार था तो ये चार और ये चालीस कट के कितना हो जाएगा, टेन। तो ये आपके पास सेकेंड इक्वेशन आ गया। एक इक्वेशन ये है और दूसरा इक्वेशन ये है। और यहाँ से अब आपको क्या करना है, टी वन और टी टू की वैल्यू निकालनी है। तो बड़ा सिंपल सा है, एक काम करिए, इधर टू से मल्टीप्लाई करके ऐड कर दीजिए, नहीं तो फिर आपका बड़ा आसानी से निकल जाएगा ना। तो इसको हम करते हैं T one square plus T two square plus two T one T two, है ना। तो ये कितना बन जाएगा, ten plus ten minus eight that is two, और ये बन गया T one plus T two का होल स्क्वायर। तो क्लियरली आपका T one plus T two यहाँ से कितना हो जाएगा, प्लस माइनस रूट टू, ठीक है। सिमिलरली आप माइनस वाला भी कर लीजिए, ठीक है। तो एक बार जब यहाँ माइनस कर लीजिएगा तो ये बन जाएगा आपका T one minus T two is equal to plus minus four, ये कितना हो जाएगा ये एटीन, तो थ्री रूट टू, आपके पास t1 plus T two की भी वैल्यू पता है, t1 minus T two की भी वैल्यू पता है, ठीक है। तो क्लियरली हम सारे पॉइंट्स आसानी से निकाल सकते हैं। लेकिन हमें यहाँ पे ध्यान देना है कि जो t1 की वैल्यू हम एक्सेप्ट करेंगे, क्योंकि हमें पता है कि point P, PQ as a diameter, P lies in first quadrant, तो t1 की हम वही वाली वैल्यू एक्सेप्ट करेंगे जो पॉजिटिव होगी। T lies in first quad, P lies in first quadrant है ना, तो t1 की जो वैल्यू आएगी वो कौन सी आएगी, पॉजिटिव, ठीक है। तो हम पॉजिटिव वाली वैल्यू एक्सेप्ट करेंगे। और सिमिलरली, अ, ये एक्स कोऑर्डिनेट तो हमारा पॉजिटिव वैसे ही होने वाला है, ठीक है। तो यहाँ से अगर हम P और Q की वैल्यू निकालें, ठीक है, तो वो आप इजीली निकाल सकते हैं। तो t1 की जो वैल्यू आ जाएगी, दो पॉसिबल वैल्यू आएगी आपकी, वो आएगी टू रूट टू और या फिर रूट टू, ठीक है। तो ये आएगा, तो टू रूट टू जब लीजिएगा तो P का कोऑर्डिनेट बन जाएगा four comma two root two, ठीक है क्या, four comma two root two. और जब आप इसकी वैल्यू, अ, रूट टू लीजिएगा तो उसके करस्पॉन्डिंग जो Q का कोऑर्डिनेट बन जाएगा वो कितना बन जाएगा आपके पास, वन कॉमा रूट टू। तो वन कॉमा रूट टू आपके पास आ जाएगा, ठीक है। So these will be the coordinates. तो आपका सही ऑप्शन क्या हो जाएगा, option A and option D. So next question है हमारे पास, let P be a point on the parabola which is at the shortest distance from the center of circle this, and let Q be a point on the circle dividing the line segment SP internally. ठीक है, तो चलिए आइए ये ड्रॉ करके देख लेते हैं। तो हमारे पास पहले तो circle हमें ड्रॉ करना पड़ेगा, है ना। तो circle का इक्वेशन पहले सिंप्लीफाई कर लेते हैं। तो ये है x square minus four x को साथ में ले लीजिए, इसको परफेक्ट स्क्वायर बनाने के लिए हमें प्लस फोर करना पड़ेगा और एक माइनस फोर कर लेते हैं, ठीक है। फिर है हमारे plus plus y square minus sixteen y, इसको, अ, परफेक्ट स्क्वायर बनाने के लिए हमें सिक्सटी फोर ऐड करना पड़ेगा और minus sixty four and plus sixty four is equal to zero. तो ये सिंप्लीफाई करिएगा तो ये बन जाएगा x माइनस टू का होल स्क्वायर प्लस ये बन जाएगा y माइनस एट का whole square is equal to four, ठीक है क्या। तो ये आपके पास इक्वेशन बन गया circle का। फिर आप पैराबोला दिया ही हुआ है y square is equal to four x, तो ये ड्रॉ कर लेते हैं कि सिनेरियो एक्चुअली बना क्या होगा, है ना। तो y square is equal to four x, ये पैराबोला हो गया हमारा लेटेस्ट से, ठीक है, ये पैराबोला हो गया। और circle का सेंटर देखिए टू कॉमा एट, तो टू कॉमा एट अगर आप देखिएगा, है ना, तो यहाँ पे आपके पास ये पॉजिटिव आ रहा है एट स्क्वायर माइनस एट, तो क्लियरली ये सेंटर इधर कहीं रहा होगा और रेडियस आपका टू रहा होगा, तो circle कुछ इस तरीके का रहा होगा। ठीक है, इस तरीके का circle आपका रहा होगा। तो अब ये दिया हुआ है कि P be a point on the parabola which is at the shortest distance. तो क्लियरली इस सेंटर से अगर हम परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे, ठीक है, ठीक है, ये टेंजेंट इस, इससे पैराबोला से टेंजेंट बनाता हुआ, क्योंकि हमें पता है ना shortest distance is always along the common normal, ठीक है, तो ये P हो जाएगा हमारा शॉर्टेस्ट डिस्टेंस। ठीक है, clear, alright. So shortest distance is always along the common normal. तो यानी कहने का मतलब कि हमें शॉर्टेस्ट डिस्टेंस निकालने के लिए अगर P का कोऑर्डिनेट let us से मैं पैरामेट्रिक कोऑर्डिनेट टी वन बोल देता हूं, तो P पे हम नॉर्मल ड्रॉ करेंगे और वो इस circle के सेंटर से पास करेगा, है ना। तो नॉर्मल एट P, इसका इक्वेशन क्या हो जाएगा, तो देखिए नॉर्मल का तो इक्वेशन यहाँ से हो जाएगा y plus t x is equal to two t plus t cube, है ना, क्योंकि a की वैल्यू वन है। और क्लियरली ये नॉर्मल कहाँ से पास कर रहा है, टू कॉमा एट से, तो इसको सेटिस्फाई करेगा तो eight is equal eight plus two t is equal to क्या हो जाएगा, two t plus t cube. Two t two t हो गया कैंसिल, टी क्यूब की वैल्यू एट, तो टी की वैल्यू क्या हो जाएगी टू। ठीक है, टी की वैल्यू आ गई टू, यानी नॉर्मल का हम इक्वेशन अगर लिखना चाहें तो यहाँ से लिख सकते हैं y plus two x is equal to twelve. ठीक है, ये नॉर्मल का इक्वेशन आ गया। और t is equal to two आ गया तो ये p का कोऑर्डिनेट लिख सकते हैं, क्योंकि p का कोऑर्डिनेट है t square comma two t यानी फोर कॉमा फोर, है ना। फोर कॉमा फोर ये कोऑर्डिनेट आ गया, टू कॉमा एट हमें कोऑर्डिनेट दिया हुआ है, तो एस पी डिस्टेंस तो हम डिस्टेंस फॉर्मूला से आसानी से निकाल सकते हैं। तो ये कितना हो जाएगा, टू माइनस फोर का whole square that is four and eight minus four का whole square that is sixteen, यानी रूट ट्वेंटी, यानी हम इसको लिख सकते हैं क्या, two root five. Two root five यानी क्लियरली पहला ऑप्शन तो हो गया सही। दूसरा ऑप्शन निकालना है हमें S Q is to Q P. ठीक है, तो ये, ये कोऑर्डिनेट हमारा Q था, एस क्यू तो clearly radius of the circle है that is to, तो अगर ये टोटल डिस्टेंस हमें टू रूट फाइव पता है और ये डिस्टेंस टू पता है, तो ये तो clearly two root five minus two हो जाएगा क्यू पी की वैल्यू। तो यानी यहाँ से S P is to Q P अगर हम S Q is to Q P अगर हम निकालें तो ये तो हो गया two upon two root five minus one, two cancel out कर दीजिए तो one upon root five minus one, इसको रैशनलाइज कर दीजिएगा तो ये बन जाएगा root five plus one upon four.
तो क्लियरली ये ऑप्शन गलत हो गया क्योंकि यहाँ पे तो बाई टू लिखा हुआ है, ठीक है। फिर है x intercept of the normal to the parabola, तो नॉर्मल टू द पैराबोला हमने निकाल ही रखा है यहाँ से, तो यहाँ से एक्स इंटरसेप्ट निकालने के लिए y is equal to zero कर दीजिए, तो यहाँ से x, x is equal to six आ जाएगा। तो ये तो सही हो गया हमारा ऑप्शन सी। और दिया हुआ है slope of the tangent to the circle at Q. अब यहाँ पे देखिए, सिंस ये कॉमन नॉर्मल है तो Q पे जो circle पे आप टेंजेंट ड्रॉ करिएगा और P पे जो पैराबोला पे आप टेंजेंट ड्रॉ करिएगा, ये दोनों आपस में क्या होंगे, पैरेलल। तो slope of tangent at P to the parabola will be same as slope of tangent to the Q at the circle. तो हमारा स्लोप जो हो जाएगा वो is equal to slope of tangent, ठीक है, slope of tangent at P of parabola, ठीक है क्या। और slope of tangent at any point हमें पता है पैराबोला पे वन अपॉन टी होता है और टी की वैल्यू टू आ चुकी है, तो ये कितना हो जाएगा, हाफ, यानी क्लियरली यहाँ से ऑप्शन डी भी सही हो जाएगा। तो इस पूरे क्वेश्चन में ए, सी और डी सही ऑप्शन हैं, बी गलत हो जाएगा, ठीक है। तो बच्चों आज के लिए इतना ही रखते हैं, नेक्स्ट क्लास में हम इसको और भी कंटिन्यू करेंगे और कुछ और भी सवाल इसमें करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तब तक के लिए आप लोग इन क्वेश्चंस को सॉल्व करके और देखते जाइए कि किस तरीके से हमने थियोरी अप्लाई करी है in solving questions. All right, all the best for your, uh, advance examination. आप अपने आप पे भरोसा रखिए कि जो तैयारी आपने की है, जितनी मेहनत आपने करी है, वो सफिशिएंट है आपको क्वालिफाई करवाने के लिए। So trust your preparation, trust your, uh, abilities और अपने दिमाग को बिल्कुल शांत रख के एडवांस का एग्जाम अटेम्प्ट करिए, बिल्कुल बहुत अच्छा होगा, ठीक है। So all the best from my side, keep studying, keep working hard.